हाथ जोड़िए, ध्यानस्थ होने का प्रयास कीजिए। महामंगलकारी मंगलाचरण, बड़ा मंगलिक बड़ा मंगल पाठ। अंतरतम की गहराई में उतरिए। सब जगह से अपने मन को हटाने और स्तोत्र पाठ में, मंगल पाठ में, महान मंत्रों में अपने मन को लगाने का प्रयास कीजिए। नमो अरिहंताणं नमो सिद्धाणं नमो आयरियाणं नमो उवज्झायाणं नमो लोए सव्वसाहुणं। एसो पंच नमोकारो सव्व पावपणासनो मंगलानं च सव्वेसिं परमं हवै मंगलम। चत्तारि मंगलम अरिहंता मंगलम सिद्धा मंगलम साहू मंगलम केवली पन्नतो धम्मो मंगलम। चत्तारि लोगुत्तमा अरिहंता लोगुत्तमा सिद्धा लोगुत्तमा साहू लोगुत्तमा केवली पन्नतो धम्मो लोगुत्तमो। चत्तारि शरणं पवज्जामि अरिहंते शरणं पवज्जामि सिद्धे शरणं पवज्जामि साहू शरणं पवज्जामि केवली पन्नत्तं धम्मं शरणं पवज्जामि। मंगलम भगवान वीरो मंगलम गौतम प्रभु मंगलम स्थूलिभद्राद्या जैन धर्मोस्तु मंगलम। ये थे नमोकार महामंत्र, अरिहंत सिद्ध आचार्य उपाध्याय साधु पद इत्यादि को नमस्कार की भावना के साथ में मंत्र। ओम नमो भगवो गोयमस्स सिद्धस्स बुद्धस्स अक्षीण मानसस्स लब्धि संपन्नस्स भगवन भास्कर मम वांछितं पूरय पूरय कल्याणं कुरु कुरु स्वाहा। सर्वारिष्ट प्रणाशाय सर्वाभीष्टार्थदायिनी सर्वलब्धि निधानाय श्री गुरु गौतम स्वामिने नमः। अंगूठे अमृतवसे लब्धितणा भंडार श्री गुरु गौतम समरिये मन वांछित फलदातार। ये सब हैं अनंत लब्धियों के निधान, जिन शासन के साक्षात विघ्नहर्ता संकट मोचक सकल मंगल कारक जो जिन शासन के गणपति कहे जाते हैं, उन गौतम स्वामी भगवंत के मंत्र थे।
तपोनिधिं महाशांतं योगिनं ज्ञानिनं तथा विद्वांसं च महोदार्यं नौमि श्री बुद्धिसागरं नौमि श्री कैलाससागरं नौमि श्री सुबोधसागरं नौमि श्री पद्मसागरम। श्रमण भगवान महावीर स्वामी की उज्जवल परंपरा के सभी छोटे बड़े गच्छ संप्रदायों और समुदायों के समस्त पंच महाव्रतधारी पूजनीय साधु संतों को भावभीनी वंदना। श्रमण संघ की स्थानकवासी महान परंपरा के सभी महान आचार्य भगवंतों को भावभीनी वंदना। ये थी गुरु वंदना। ओम असियाउसाय नमः श्री माणिभद्र दिशतु मम सदा सर्व कार्येषु सिद्धिम। ये है इंद्र महाराजा श्री माणिभद्र वीर का मंत्र, जो 450 साल पहले परम श्रद्धेय भगवान महावीर की परंपरा के 55 पे उत्तराधिकारी आचार्य हेम विमल सुरी जी महाराज ने, आचार्य हेम विमल सुरी जी महाराज ने जिनको साधना करके प्रकट किया था। जैन परंपरा के शास्त्रों के अनुसार अलग-अलग निकायों के देव होते हैं, उसमें इंद्र महाराजा हैं माणिभद्र वीर। चौसठ इंद्रों में एक प्रमुख इंद्र ये माने जाते हैं। ओम आम क्रौं ह्रीं द्रां द्रीं क्षां क्षीं क्षूं क्षैं क्षौं क्षः श्री घंटा कर्ण महावीर क्षेत्रपालाय नमः। ममोपरि प्रसन्नो भव, प्रत्यक्षं दर्शनं देहि, वांछितं पूरय पूरय स्वाहा। ये है घंटाकर्ण वीर का मंत्र। घंटाकर्ण वीर की साधना भी जैन परंपरा में बहुत पुरानी है। ये साक्षात प्रकट प्रभावी जागृत ज्योति स्वरूप देव है। मऊड़ी में गुजरात में इनका शक्तिपीठ है। मेरी परंपरा के सातवें गुरुदेव आचार्य श्री बुद्धि सागर सुरीश्वर जी महाराज ने इन्हें साधना करके प्रकट किया था। उसके पहले भी इनकी साधना विश्व के अंदर जगह जगह पर समाहित थी। जम्मू कश्मीर की घाटियों में इनकी पुरानी शक्तिस्थली है। नेपाल के पशुपतिनाथ मंदिर के पीछे जो बहुत बड़ा स्तूप बना हुआ है, प्राचीन स्तूप है, वहां पर भी घंटाकर्ण महावीर की प्रतिमा है। उसी प्रकार बद्री केदार में भी घंटाकर्ण महावीर की प्रतिमा है। जैन और हिंदू परंपरा को धर्मभ्रष्ट होने से बचाने के लिए, धर्मांतरण करने से रोकने के लिए पटेल परिवार में जन्मे आचार्य बुद्धि सागर सुरीश्वर जी महाराज ने करीब 125 साल पहले साधना करके इनकी साधना को दुनिया के सामने प्रकट किया था कि आपको कोई भी तकलीफ हो आप वहां जाओ, अन्य जगहों पर, कब्रों पर, मकबरों पर मत जाओ, धर्म परिवर्तन मत करो।
ओम आम क्रौं ह्रीं द्रां द्रीं क्षां क्षीं क्षूं क्षैं क्षौं क्षः श्री घंटा कर्ण महावीर क्षेत्रपालाय नमः। ममोपरि प्रसन्नो भव, प्रत्यक्षं दर्शनं देहि, वाञ्छितं पूरय पूरय स्वाहा। ओम ऐं नमः, ओम ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं नमः, ओम ह्रीं क्लीं ब्लूं श्रीं हसकलरीं ऐं नमः, ओम ह्रीं श्री सरस्वत्यै नमः। ये जैन परंपरा में सरस्वती के हजारों हजारों मंत्र हैं। अनेक महान आचार्य भगवंतों ने उनकी साधनाएं की हैं। उनमें से चार मंत्र मैंने आपके सामने प्रस्तुत किए। आचार्य बप भट्टी सूरी, वृद्धिवादी देवसूरी, सिद्ध सेन दिवाकर सूरी, हेमचंद्र सूरी, हरिभद्र सूरी, मल्ली सेनाचार्य, मान तुंग सूरी, मान देव सूरी, यशोविजय जी इत्यादि अन्य अन्य अनेक आचार्य भगवंतों ने, महामुनियों ने सरस्वती की बेहतरीन मंत्र साधना की थी। आज दुनिया में सरस्वती की जितनी मूर्तियां मिलती हैं, सबसे अधिक पुरानी मूर्तियां जैन परंपरा की मिलती हैं। ओम पद्मावती पद्मनेत्रे पद्मासने लक्ष्मीदायिनी वांछापूर्णी रिद्धिम सिद्धिम जयम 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 कुरु कुरु स्वाहा। तेईसवें तीर्थंकर भगवान पार्श्वनाथ के अधिष्ठा अधिष्ठायक देव हैं धरणेन्द्र, और दूसरी है वैरुट्या देवी, लेकिन यक्ष हैं पार्श्व यक्ष और पद्मावती माता। दोनों को हम एक ही नाम से जानते हैं, इसलिए पार्श्व यक्ष की पटरानी को भी पद्मावती कहते हैं, धरणेंद्र की पद्मावती को भी पद्मावती कहते हैं। हकीकत में पार्श्वनाथ परमात्मा की अधिष्ठात्री है वैरुट्या और उनकी सेविका है पद्मावती। ये पद्मावती माता का मंत्र था। ओम ह्रीं अर्हं श्री आदिनाथाय नमः। ओम ह्रीं अर्हं श्री विमलाचल परमेष्ठिने नमः। ओम ह्रीं अर्हं श्री शत्रुंजय महागिरिराजाय नमः। ये थे आदिनाथ भगवान के और शत्रुंजय गिरिराज के मंत्र। शत्रुंजय कल्प में लिखा है, जो पश्चिम की तरफ यहां से और यूं देखो तो शत्रुंजय की तरफ मुख करके छह महीने तक प्रातःकाल जो ओम ह्रीं श्री ओम ह्रीं अर्हम श्री विमलाचल परमेष्ठिने नमः इस मंत्र का जाप करता है, ध्यान करता है, वो अपने भवो भव के दुरितों को, कष्टों को और अशुभ कर्मों को निवारित करता है। ओम ऐं नमः, ओम ह्रीं ओम क्षां क्षीं क्षूं क्षैं क्षौं क्षः श्री अत्रस्थ ग्राम नगर क्षेत्रपाल देवताभ्यो नमः स्वाहा।
जैन परंपरा में मिथ्यात्वी देवों की पूजा अर्चना वर्जित की गई है, लेकिन जो स्थानीय क्षेत्रपाल हो, जिसे लोक भाषा में खेतलाजी कहा जाता है, समझो कोई जगह ली हो, कोई स्थान लिया हो, कोई मंदिर बनाया हो, स्थानक बनाया हो, अपनी दुकान बनाई हो और वहां सदियों सदियों से किसी आत्मा का वास हो, तो वो वहां के क्षेत्रपाल हैं। अगर वो जाना ना चाहते हो तो शांति तुष्टि के लिए उन्हें एक दिया कर दें और उन्हें कहें कि आप शांतिपूर्वक बैठना, ऐसी मैं कामना करता हूं, लेकिन उपद्रव मत करना, परेशान मत करना। इस प्रकार हर शुभ कार्य में जैन परंपरा में खेतलाजी को एक प्रार्थना करके अर्घ्य अर्पित किया जाता है। ये था क्षेत्रपाल यानी खेतलाजी का मंत्र। ओम क्षाम क्षीम क्षूम क्षाइम क्षौम क्षम श्री नाकोड़ा भैरवाय नमः स्वाहा। आठ प्रकार के भैरव होते, अष्ट भैरव की साधना होती है। पार्श्वनाथ परमात्मा के ये अधिष्ठायक देव के तौर पर प्रसिद्ध है राजस्थान में, विशेष करके उसका ये मंत्र था। ओम स्वाहा ओम स्वाहा ओम श्री जीराउली पार्श्वनाथ रक्षाम कुरु कुरु स्वाहा। ओम नमो श्री शंकेश्वर पार्श्वनाथाय ह्रीं श्रीं धर्मेंद्र पद्मावती सहिताय अट्टे मट्टे क्षुद्रान स्तंभय स्तंभय दुष्टान चूरय चूरय मनोवांछितं पूरय पूरय रिद्धिं वृद्धिं कुरु कुरु स्वाहा। ओम ह्रीं श्रीं अर्हं नमयुणपस विसहरवसः जिन फुलिंगम ह्रीं श्रीं नमः स्वाहा। ये पार्श्वनाथ परमात्मा के अलग अलग विद्याओं के मंत्र थे। पार्श्वनाथ परमात्माओं पर, पार्श्वनाथ परमात्मा पर जैन परंपरा में सर्वाधिक मंत्र साधनाएं हुई है। स्तोत्रों के और अन्य अन्य यंत्रों के निर्माण हुए हैं। छोटे बड़े अनेक मंत्रों की निर्मित हुई है। पार्श्वनाथ परमात्मा की साधना आज भी जीवंत कही जाती है। समय समय पर करके लोग उससे पार उतरते हैं। ओम ह्रीं श्रीं गोमुख यक्षराजाय नमः। ओम ह्रीं श्रीं कपर्दी यक्षराजाय नमः। ओम ह्रीं श्रीं विमलेश्वर यक्षराजाय नमः। ओम ह्रीं श्रीं पार्श्व यक्षराजाय नमः। ओम ह्रीं श्रीं धर्मेन्द्र यक्षराजाय नमः। ओम ह्रीं श्रीं चक्रेश्वरी महादिव्यै नमः। ओम ह्रीं श्री ज्वालामालिनी महादिव्यै नमः। ओम ह्रीं श्री पंचांगुली महादिव्यै नमः। ओम ह्रीं श्री अंबिका महादिव्यै नमः। ओम ह्रीं श्री सच्चिया महादिव्यै नमः। ओम ह्रीं श्री वैरुट्या महादिव्यै नमः। ओम ह्रीं श्री सरस्वती महादिव्यै नमः। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं महालक्ष्म्यै नमः।
ये अनेक जिन शासन के अधिष्ठायक देवी देवताओं के मंत्र थे। ओम सूर्य सोमांगार बुध बृहस्पति शुक्र शनिश्चर राहु केतव सर्वग्रह मम सानुग्रह भवन्तु स्वाहा। ये नवग्रहों से प्रार्थना थी, शांति की कामना थी। ओम इंद्राग्नि यम नैऋत वरुण वायु कुबेरेशान ब्रह्मनागेति सर्वे दस दिक्पाला मम सानुग्रह भवन्तु स्वाहा। ये दस दिक्पाल यानी वास्तु के देवताओं का मंत्र था। ओम भवन वैमाण बंतर जोई सवासी विमानवासी जेके दुट्ठ देवा ते सव्वे उवसमंतु मम स्वाहा। ये पुराना सिद्ध मंत्र है। चार निकाय के देव होते हैं, सभी दुष्ट देव शांत रहें, उपद्रव न करें, मुझे अनुकूल बने, किसी प्रकार की मेरे घर में, मेरे जीवन में, मेरे मन में, मेरे परिवार में उपद्रव की स्थिति खड़ी ना करें, ऐसी मैं परमात्मा से कामना करता हूं। ओम रोग जल जलन विसहर चौरारी मैंद गैरण भयाईं पास जिन नाम संकीर्तनेन पसमंती सव्वाईं स्वाहा। ये भी प्राचीन विद्या का मंत्र है। ये सात प्रकार के भयों से निवारित करने के लिए पार्श्वनाथ परमात्मा से प्रार्थना है। आजीविका का भय, रोग का भय, मौत का भय, ऐसे अलग-अलग प्रकार के भय होते हैं। मुख्यतया सात भय होते हैं, सप्त प्रकार के भय होते हैं। सातों प्रकार के भयों से मेरी रक्षा हो, मैं निर्भय बनूं, हे पार्श्वनाथ परमात्मा, ऐसी मैं आपसे कामना करता हूं। ओम चंदे सुचंदे ओम सरणानाम मंगलानाम लोगोत्तमानम राम ह्रीं रूम राइम राम रह असिया उषा त्रैलोक्य ललाम भूताय क्षुद्रोपद्रव शमनाय अर्हते नमः स्वाहा। धर्म जिज्ञासु भाइयों और बहनों, श्री वर्धमान स्थानकवासी जैन श्रावक संघ त्यागराज नगर के निवेदन पर कुछ समय के प्रवास पर हमारा यहां आना हुआ है। भाई साहब बैठ जाओ वहीं, पहले से आगे सरक जाओ, जगह हो तो पीछे वाले भाई साहब आगे सरक जाओ, पहले से थोड़ी जगह इधर करो और इधर आओ। ऐसा भी सरक आओ, थोड़े आओ, दूसरों को आगे आने दो, सर को थोड़े उससे लेडीज की तरफ और आओ, जगह है काफी। बस अब सब जने पास पास में बैठ जाओ। अब कोई भी नए लोग आए, जगह नहीं है, अब वहीं पर बिठाना। मैं मूर्ति पूजक हूं, स्थान स्थानकवासी समाज का है।
आने का औचित्य इसलिए है कि इससे सद्भावनाओं का विकास होगा। मैं भारत भर की यात्राओं के दौरान जगह जगह इस प्रकार स्थानक में, तेरापंथ भवन में, कहीं कहीं गुरुद्वारों में, हिंदू मंदिरों में, हिंदुओं के कार्यक्रमों में वगैरह बुलाने पर जाता रहता हूँ। दिगंबर समाज भी बुलाता है, वहां पर भी कार्यक्रमों में सम्मिलित होता हूँ। कभी कभी मस्जिदों में जाने का भी मौका मिला है, उन्होंने बुलाया और मैं गया और वहां पर भी सामूहिक कार्यक्रम हुए। धर्म तत्व क्या है इसे समझना अत्यंत आवश्यक है, तेरापंथी के लिए भी, स्थानकवासी के लिए भी, मंदिर मार्गी के लिए भी और दिगंबर समाज के लिए भी। आज हम सभी अलग अलग पंथों में विभाजित हैं। ये मूर्ति पूजक होना और अमूर्ति पूजक होना, ये श्वेतांबर होना और दिगंबर होना, स्थानकवासी या तेरापंथी होना, स्थानकवासी में अलग अलग गुरुओं की परंपराओं के होना, अथवा मंदिर मार्गियों में कोई खरतरगच्छ का होना, तपागच्छ का होना, तीन थुई का होना, चार थुई का होना, एक तिथि का होना, दो तिथि का होना, ये सब व्यवस्थाएं हैं। इन्हें हम संप्रदाय या समुदाय कह सकते हैं। ये सब व्यवस्थाएं हैं। बेसिकली धर्म तत्व क्या है इसे समझना अत्यंत आवश्यक है। जैसे सामायिक एक विधि है, एक क्रिया है। मंदिर मार्गियों की अलग है, स्थानकवासियों की अलग है, तेरापंथियों की अलग है। मंदिर मार्गियों में खरतरगच्छ और तीन थुई की अलग है, तपागच्छ की अलग है। सामायिक एक विधि है, एक क्रिया है। प्रतिक्रमण भी एक विधि है, क्रिया है, सबकी विधियां अलग अलग है। मंदिर जाना, पूजा करना, अष्ट प्रकारी पूजा करना, नवांगी पूजा करना, ये भी विधि है, क्रिया है और पूजा की पद्धतियों में भी फर्क है। अचलगच्छ की पूजा करने की पद्धति अलग है, तपागच्छ खरतरगच्छ की पूजा करने की पद्धति अलग है। उसी प्रकार तीर्थ यात्रा करना, अन्य छोटे बड़े अनुष्ठान करना, तपस्या करना, छोटे बड़े पचकान लेना, प्रत्याख्यान करना, ये भी अलग अलग प्रकार की विधियां हैं, अलग अलग प्रकार की आराधनाएं हैं। ये सब तो हम अपने अपने संप्रदायों के अनुसार करते हैं, लेकिन एक सवाल उठता है, महत्वपूर्ण बात यह है कि धर्म तत्व क्या है? तो भगवान और भगवान की परंपरा के प्राचीन महान श्रुतधर गीतार्थ आचार्य भगवंत फरमाते हैं कि धर्म तत्व है शुद्ध बुद्धि प्राप्त करना, सम्यक दर्शन ज्ञान चारित्र का शुद्ध विकास करना, सुदेव सुगुरु सुधर्म को मानना, कुदेव कुगुरु कुधर्म के प्रपंचों में न पड़ना, अरिहंत परमात्मा को समझना, उनके गुणों को समझना, उनकी भक्ति करना, उनकी आराधना करना। ಅಣ್ಣ ಅವರಿಂದ ದೂರ ಇರ್ರಿ, ಟಚ್ ಮಾಡಬೇಡ್ರಿ, ನೀವು ಅವರಿಗೆ ಟಚ್ ಮಾಡಬಾರ್ದು.
ध्यान रखना, उनको आप टच नहीं कर सकते, वापस आए तो देखो। तो ये हुआ धर्म तत्व का मूल आधार। ये सारी जितनी भी हम आराधनाएँ करते हैं, इनके पीछे का स्पष्ट हेतु होना चाहिए, कषाय कम हो, मन साफ सुथरा बने, जीवनचर्या में उदात्त भावना आए। परमात्मा के अनंत गुण हैं, जितने बखान करो उतने कम हैं। हम अरिहंत के भक्त जरूर हैं, अरिहंत परमात्मा को बहुत समझते नहीं हैं। हमको लक्ष्मी के बारे में पता है, इसलिए लक्ष्मी की पूजा करते हैं। गणपति के बारे में पता है, गणपति की पूजा करते हैं। सरस्वती के बारे में पता है, सरस्वती की पूजा करते हैं। पिछले सौ सालों से सुना कि भैरू जी ताकतवर हैं, पावरफुल हैं, तो भैरू जी की पूजा कर लेते हैं। लेकिन अरिहंत परमात्मा कौन है, उनका शासन क्या है, उनका धर्म तत्व क्या है, उनके उपदेश क्या है? हम अरिहंत के तीर्थंकर परमात्माओं के उपासक हैं, जिनेश्वरों के उपासक हैं, इसलिए हम जैन हैं। तो हमारे जीवन में उन चीजों के तत्वों का प्रादुर्भाव होना चाहिए, विकास होना चाहिए। ये महत्वपूर्ण तत्व है। अभी संक्रमण काल चल रहा है, जैन समाज की स्थिति विकट है, बहुत संख्या उसकी कम हो गई है, संप्रदायों में वो बिखर चुका है, कई आर्थिक क्राइसिस क्राइसिस हैं, राजनीतिक परिस्थितियाँ भी विकट है, अनुकूल नहीं है। हम अलग-अलग जगह पर रहते हैं, कॉस्मोपॉलिटन समाज के बीच में जी रहे हैं। हमारे आने वाले भविष्य में बहुत बड़ा अंधकार, बहुत बड़ा डैमेज दिखाई दे रहा है। आने वाली पीढ़ियों की शिक्षा पद्धति के आधार पर वैचारिक परिवर्तन की स्थिति भी हम देख रहे हैं। आज से 50 साल पहले अपने जैन समाज के लोगों में जैसी श्रद्धा, भक्ति, निष्ठा, सोच, सम्यक ज्ञान, सम्यक दर्शन या सम्यक चारित्र की भावना थी, वैसी आज की पीढ़ी में देखने को नहीं मिल रही। आप शायद कुछ भी सोचते होंगे, स्थानकवासी हो, मंदिर मार्गी हो, तेरापंथी हो, मुझे ऐसा लगता है आने वाले 100 सालों में जैन समाज, जैन धर्म लगभग समाप्ति के कगार पर पहुँच जाएगा। आज पूरी दुनिया में समाप्त होने वाला अभी कोई धर्म है तो वो है पारसियों का समाज, पारसी समाज, जुरुस्त्रुस की परंपरा का समाज, जो उनसत्तर हजार अभी भारत में है और पूरे विश्व में जिनकी संख्या एक लाख चालीस हजार मात्र बची है। कभी पूरा का पूरा पर्शिया, फारस की खाड़ी, यानी कि आज का ईरान, इस पारसी समाज का था। पूरे ईरान में एक भी व्यक्ति दूसरे धर्म या परंपरा का नहीं था। आसपास के मुसलमानों ने उनको मारना, पीटना, उनके साथ अत्याचार करना शुरू किया। वहाँ से वे भगने शुरू हुए। वे शरण लेने के लिए भारत आए। गुजरात में संजान बंदरगाह पर दहाणु के पास, नवसारी के पास उनका जहाज रुका। वे 27 लोग आए थे।
उनको गिरफ्तार किया गया, वहां के राजा ने गिरफ्तार किया। दाणु, घोलवड़, संजान, उसके आसपास के जो जब मुकाम थे उनका राजा था, उसने गिरफ्तार किया। हजार साल से भी पुरानी ये बात है, गिरफ्तार किया और कहा कौन हो? तो कि हम शरणार्थी हैं, रिफ्यूजी हैं, भाग कर आए हैं जान बचाने के लिए, जीवन बचाने के लिए। तो कि ये आग क्या है? तो कि ये हमारे भगवान हैं, हम फायर टेम्पल में मानते हैं, आते समय हमारे आराध्य को थोड़ा साथ में लेके आए हैं। हमारे ईरान के फायर टेम्पल का, फायर टेम्पल का ये हमारा अस्तित्व है, यानी हमारी वस्तु है। उसके सिवाय क्या लाए हो? हमारा धर्म ग्रंथ लाए हैं, और, और थोड़ा पैसा और सोना लाए हैं। और क्या लाए हो? हमारे परिवार जन हैं, हम सत्ताईस जन आए हैं, और भी पीछे आ सकते हैं, सब निकले हैं ईरान छोड़कर। राजा ने कहा तीन चार शर्तें अगर मानते हो तो मैं तुम्हें यहां रहने दे सकता हूं। तो कि क्या? तो कि एक, तुम्हारे धर्म ग्रंथ को मेरी भाषा में ट्रांसलेट करना होगा ताकि मुझे पता चले तुम अपने बच्चों को, लोगों को क्या शिक्षा देते हो, उल्टा सुल्टा तो नहीं सिखा देते हो, इसीलिए ट्रांसलेट करना होगा। तुमको गुजराती भाषा सीखनी होगी ताकि पता चले कि तुम बात क्या करते हो, मात्र पारसी भाषा से काम नहीं चलेगा। तुम्हारी इकोनॉमी, तुम्हारे कॉइन यहां नहीं चलेंगे, वो तुम जमा करा दो, उसके बदले में यहां के कॉइन यानी यहां का पैसा, यहां की करेंसी मैं तुम्हें दे दूंगा। चौथा, तुम्हारी औरतों से कहना पड़ेगा कि हमारे गुजरातियों जैसी वेशभूषा पहने ताकि तुम डिफरेंट ना लगो, अलग ना लगो। पारसियों ने चारों बातें स्वीकार की। उस राजा ने अत्याचार नहीं किया, अन्याय नहीं किया, सद्भावना पूर्वक उनको रहने को जमीन दी। उन्होंने कहा हमको फायर टेम्पल के लिए एक जगह चाहिए जिसके आसपास में दूसरी जाति का कोई व्यक्ति नहीं आ सकता। तो क्या ठीक है। उदवाड़ा में, बगवाड़ा और वापी के पास उदवाड़ा में उन्होंने कई किलोमीटर की जमीन उनको भेंट कर दी, राजा ने दे दी, कहा रहो। इस प्रकार भारत में लाखों की संख्या में पारसी आए। अजीम जी पारसी हैं, टाटा पारसी हैं, गोदरेज पारसी हैं, और होमी जहांगीर भाभा जिन्होंने स्पेस के लिए बहुत बड़ा काम किया, जो पूरी दुनिया के अंदर अंतरिक्ष के लिए काम करने वाला सबसे महान व्यक्तित्व था, वो पारसी था। वो भारत से बाहर जाकर, ईरान से यहां आया, यहां पढ़कर भारत से बाहर गया, अमेरिका वगैरह में पढ़ा और स्पेस का सबसे जोरदार साइंटिस्ट बना होमी जहांगीर भाभा, जिनके नाम से भाभा इंस्टीट्यूट चलता है, वो बने। फिर जर्मनी ने ऑफर किया कि तुम हमारे यहां आ जाओ, तुम्हें हम नागरिकत्व देंगे, तुम्हें यहां का बहुत बड़ा पद देंगे, तुम्हें सुरक्षा के लिए बहुत बड़ी सत्ता देंगे, बहुत बेशुमार पैसा देंगे, तुम्हारा दस पीढ़ी का दुख दर्द हम दूर कर देंगे, यहां आ जाओ, हमारे देश के लिए काम करो। जापान ने कहा हमारे यहां आ जाओ, ब्रिटेन ने कहा हमारे यहां आ जाओ, अमेरिका ने कहा कहीं मत जाओ, ये जितना देते हैं उससे भी दुगना हम दे देंगे। उसने कहा नहीं, मैं मेरी कर्म भूमि का कर्जदार हूँ। जिस भारत की माटी ने हम पारसियों को पाला, जगह दी, खड़ा किया, जिंदा रखा, हम सब मरने को थे तब भी उस भारत की भूमि ने हमको जिंदा रखा, जमीन दी। इसलिए मैं जो पढ़ा हूं, बड़ा हुआ हूं, जो कुछ सीखा हूं, समझा हूं, वो सब कुछ वापस मेरी मातृभूमि को, यानी कि मेरी जमीन को, मेरे देश को समर्पित करूंगा। मैं कहीं पर भी पैसों का मोहताज नहीं बनूंगा, मैं वापस इंडिया जाऊंगा। वो आए लौटकर। फिर उन्होंने सरकारी सहायता के आधार पर एक छोटे से इंस्टीट्यूट की स्थापना की। आज होमी जहांगीर भाभा के नाम पर भारत में स्पेस के लिए काम करने वाले सैकड़ों इंस्टीट्यूट हैं, बहुत बड़ी मात्रा में। उस आदमी ने कभी सुख की, शांति की, या इज्जत आबरू की, नाम की, ऐश आराम की, या फिर अन्य किसी मान सम्मान की कामना नहीं की, सब कुछ देश के लिए समर्पित कर दिया। ऐसी पारसी को आप नहीं विश्वास करेंगे, बिना नाम के, बिना तख्ती के, बिना सम्मान के, बिना बैनर के टाटा और गोदरेज प्रति वर्ष करोड़ों करोड़ों रुपए दान में देते हैं, करोड़ों करोड़ों रुपए। उन्होंने अपने समाज के वेलफेयर के लिए, पढ़ाई के लिए, उनकी चिकित्सा के लिए, उनके शिक्षा के लिए, उनके जीवन बसर के लिए बहुत कुछ किया है। गोदरेज गरीब थे। नवसारी की गलियों में 9-10 साल की उम्र में जब फटे पुराने चीथड़े पहन करके पढ़ने जाते थे स्कूल और भटकते थे, तब वो गोदरेज कहते हैं, वो मेरे गुरु महाराज के पास एक बार आए थे 1983 में, मेरी दीक्षा के एक साल बाद वालकेश्वर में मिलने आए। तब वो बूढ़े थे, हाथ यूं कांप रहे थे। उनका पीए उनका हाथ पकड़ के उन्हें लेके आया। मैंने उनके लिए चेयर की व्यवस्था की, एक आदमी को बुलाया और एक चेयर लगाई। वे आए, उन्होंने चेयर सरका दी, वे नीचे बैठने लगे। इतने में मैं खड़ा हुआ, मैंने मेरे आदमी से कहा, एक काम करो, शायद चेयर पे बैठना नहीं चाहते हैं, चटाई लाओ फटाफट। वो दरी पट्टी लाया, बिछाई, लेकिन उन्होंने माफ किया, कहा माफ करो, मैं इस प्रकार गुरुओं के सामने ऊपर नहीं बैठ सकता। उन्होंने प्रेम पूर्वक वो चटाई, वो दरी पट्टी समेट ली, नीचे बैठ गए। बूढ़े थे, होंगे कोई बयासी चौरासी साल के। एक घंटे भर तक गुरु महाराज के साथ में बातें करने के बाद वो जा रहे थे। गुरु महाराज ने कहा, गोदरेज, तो क्या हाँ गुरुजी, एक काम करोगे? तो क्या क्या? तुम बहुत बड़ी इंडस्ट्रियों के मालिक हो, खूब बड़ा उद्योग है, हजारों लाखों लोगों को तुमने नौकरी दी है, थोड़ा काम मेरा कर सकते हो? तो क्या क्या? तो कि मेरे कुछ गरीब जैन हैं, गुजराती और राजस्थानी हैं, बच्चे गुजरात और राजस्थान से मुंबई आए हैं, पढ़ लिख करके तैयार तो हो गए हैं, लेकिन किसी को नौकरी नहीं मिल रही, सब नौकरी के लिए भटक रहे हैं। हो सके तो तुम्हारी कंपनियों में कहीं मेरे इन बच्चों को तुम नौकरी दे सको।
तो उन्होंने अपने पीए से कहा, पर्स लाओ। पर्स खोला, कांपते हुए हाथों से पर्स खोला, कुछ विजिटिंग कार्ड बाहर निकाले, गुरु महाराज के हाथों में दिए। कहा, लो महाराज जी, ये विजिटिंग कार्ड है कोई तीस पैंतीस, तो जितने आपके बच्चे हों सबको एक एक विजिटिंग कार्ड दे करके भेज देना। इसमें जो एड्रेस है, जो लोकेशन है, वो डायरेक्ट मेरी ऑफिस का है, सीधी नरीमन पॉइंट मेरी ऑफिस में ये लोकेशन पहुंचेगा। बच्चे से कहना वहां आ जाएं, मेरी टीम उनका इंटरव्यू लेगी और वो जितने योग्य होंगे, जैसी उनकी कैपेसिटी होगी, वैसा उनको काम दे दिया जाएगा। गुरु महाराज प्रसन्न हुए कि चलो कम से कम अपने जैन पैंतीस चालीस साधर्मिक बच्चों का काम तो हुआ, उन्हें तो कम से कम नौकरी मिल जाएगी, कहीं ना कहीं रोजी रोटी कमा सकेंगे। बेचारे यहां आए, सैनिटोरियम में रहे, इधर उधर धक्के खाए, पढ़ तो लिए, कहीं सर्विस नहीं मिल रही। मुंबई में जमीन मिलनी मुश्किल है, काम मिलना मुश्किल है। मुंबई आ तो सकते हो लेकिन पहले चाहिए इस प्रकार। और इस प्रकार हजारों लाखों लोग प्रतिदिन आते और जाते हैं। कई सुसाइड कर लेते हैं, कई निराश होकर वापस जाते हैं, कई वहां भटकते हैं, कई जिंदगियां भटक जाती है, कईयों को तकदीर खुल जाती है और काम मिल जाता है। निकलते हुए गोदरेज ने कहा, महाराज जी एक बात कहना चाहूंगा, मैं पारसी हूं, मेरा पारसी समाज पर्शिया से, ईरान से आया। हम बहुत दुखी रहे महाराज जी, जब आए तब बिगिनिंग काल में हम बहुत दुखी रहे, हम पर बहुत अत्याचार हुए, हमारे हजारों लाखों भाइयों को खत्म कर दिया गया, उन्हें इस्लाम में परिवर्तित कर दिया गया। जो हम बचे वो यहां आए, भारत ने हमको शरण दी, इस भूमि की और इस देश की हम पर बहुत एहसानमंदी है। लेकिन महाराज जी मुझे मेरी जाति को मजबूत करना भी जरूरी है। ये कहते कहते वो बोले, भूतकाल की तरफ मुड़े और बोले, महाराज साहब मैं नौ साल का था, नवसारी की गलियों में छोटी सी चड्डी पहन करके फटे पुराने चीथड़ों में घूमता था। मैं गरीब था, मेरे घर में कभी खाने के लिए फल नहीं थे, मिठाई नहीं थी, मुश्किल से मेरी मां और मेरे पिताजी मजदूरी करके मुझे पढ़ाते थे। तब मैं मेरे समाज के लोगों की गरीबी जब देखता था, तकलीफें जब देखता था, तो मन में यह सोचता था कि कभी मेरे पास अगर पैसा आया तो मैं सबसे पहले मेरे समाज के दुख को, उसकी पीड़ाओं को दूर करने का प्रयत्न करूंगा। इसलिए मैंने वही संकल्प लिया था कि जब तक मेरे पास में पैसा आए और जब तक मेरा समाज समृद्ध न बने, सक्षम न बने, सबको रोजी रोटी न मिले, तब तक मैं अपने लिए कोई बंगला नहीं खरीदूंगा, ऐश आराम नहीं करूंगा, शांति से नहीं बैठूंगा, पैसा इधर उधर नहीं खर्च करूंगा। मैं महाराज साहब वहां से धीरे धीरे मुंबई आया, तकदीर रंग लाई। जैसे ही पैसा आया, पूरे विश्व के नाम पर मैंने एक संदेश प्रसारित किया कि मेरे पारसी धर्म के भाइयों और बहनों, दुनिया के किसी भी कोने में आप रहते हो, अगर आपको शिक्षा, शिक्षा की अथवा चिकित्सा की, एजुकेशन की या मेडिकल की कोई तकलीफ हो, रहने को अगर मकान ना हो, कोई नौकरी पेशा ना हो, तो आप मुंबई चले आइए। विश्व के किसी भी कोने में रहते हो, मुंबई चले आइए। मैंने आपके लिए यहां एक बहुत बड़ी आलीशान धर्मशाला बनाई है, जहां पारसी समाज के कोई भी भाई बहन फ्री ऑफ चार्ज एक दिन नहीं, एक साल नहीं, लाइफ टाइम रह सकते हैं।
इधर मैंने एक भोजनशाला बनाई है बहुत बड़ी, जहां मेरे पारसी समाज के भाई दिन में एक बार, दो बार, तीन बार, दस बार भोजन कर सकते हैं। एक दिन के लिए नहीं, एक साल के लिए नहीं, दस साल के लिए नहीं, लाइफ टाइम के लिए। इधर तुमसे कोई नहीं पूछेगा कि तुम कब तक रुकोगे, इधर कोई कब नहीं पूछेगा कि तुम कब तक जीमोगे। ये दो चीज हो गई, तुम रहो, तुम खाओ, और इसके बाद में तुम्हारा अपना कामकाज तुम ढूंढो, जो मिले आराम से करो, जितना पैसा आए कमाओ, इकट्ठा करो। जिस दिन पर्याप्त मात्रा में पैसा हो जाए, खुद का मकान बनाने की इच्छा हो तो यहां से जा सकते हो। सुन रहे हो, मैं किसी फिल्म की कहानी नहीं कह रहा, कोई मिथकीय सच्चाई नहीं कह रहा, इतिहास का सौ साल, सवा सौ साल, डेढ़ सौ साल पुराना ही मात्र प्रसंग कह रहा हूं। आज दुनिया में एक भी पारसी समाज का कोई लड़का या लड़की गरीब नहीं है, दुखी नहीं है, पीड़ित नहीं है, अभावग्रसित नहीं है, एजुकेशन की तकलीफ नहीं है, मेडिकल की तकलीफ नहीं है, रहने की तकलीफ नहीं है, खाने पीने की तकलीफ नहीं है। एक भी पारसी दुनिया में कभी किसी के सामने हाथ नहीं फैलाता। लेकिन उनकी एक तकलीफ है, उनकी औरतें शादी नहीं करती, उनकी बच्चियां शादी नहीं करती। उन्हें शादी करने के लिए बहुत मनाना पड़ता है। सबसे कम शादी का रेशियो पारसी समाज का है विश्व में, सबसे कम। फिर वो शादी भी कर लेती है तो वो मां बनना नहीं चाहती। हस्बैंड वाइफ दोनों ही रहना चाहते हैं, मां बनना नहीं चाहती। मां बनना नहीं चाहती, इसके लिए पारसी समाज ने, जिसके ट्रस्ट का नाम है एक्स वाई जेड, एक्सट्रीमली जुरुस को मानने वाले, ऐसा वो संस्थान जो अरबों रुपयों का स्वामित्व धराता है, यानी है उसके पास में अरबों खरबों रुपए उस एक्स वाई जेड संस्था के पास, जिसे टाटा ने, गोदरेज ने, अजीम जी ने, अन्य अन्य ने बहुत पोषित किया है। हर वर्ष करोड़ों करोड़ों रुपए चेक से वे लोग उस ट्रस्ट को देते हैं। वो ट्रस्ट पूरे विश्व के पारसी समाज के वेलफेयर के लिए काम करता है। अभी समझो यहां त्यागराज नगर में एक पारसी रहता हूं और कोई प्रॉब्लम हो, विद इन फाइव मिनट्स सब कुछ हो जाएगा। एक रिंग करो, तत्काल मुंबई से सब चीजें क्रियान्वित होगी। एम्बुलेंस चाहिए, डॉक्टर चाहिए, एजुकेशन चाहिए, घर चाहिए, खाना पीना चाहिए, कुछ भी चाहिए, शादी करनी है, बच्चे को पढ़ाना है या शिफ्ट होना है, कुछ भी करना है, सब कुछ मिलेगा। एक बात थी, भारत में आने के बाद भारत के किसी भी धर्म ने या भारत की किसी भी सरकार ने पारसियों के साथ अत्याचार नहीं किया। तो एक भी पारसी का धर्म परिवर्तन, एक भी पारसी का धर्मांतरण, धर्म परिवर्तन भारत में आकर नहीं हुआ। वे पारसी पारसी ही रहे। बावजूद इसके अभी वे, पहले वे लाखों में थे, अभी वे उनसत्तर हजार हैं। क्यों? क्योंकि उन्होंने बच्चों को पैदा करना छोड़ दिया। पैदा करते भी हैं तो एक ही बच्चे को पैदा करते हैं। इसीलिए एक्स वाई जेड संस्था एक बच्चे की पैदाइश पर उस व्यक्ति को पंद्रह लाख रुपए देती है, दूसरे बच्चे की पैदाइश पर डेढ़ करोड़ रुपया देती है, तीसरे बच्चे की पैदाइश पर पांच करोड़ रुपए देती है। ऐसे करके उन्होंने बच्चों को बचाने यानी अपने पारसी धर्म को, समाज को बचाने का प्रयास किया है। इनके लिए अल्पसंख्यक आयोग में सेंट्रल गवर्नमेंट ने अलग विभाग बनाया है, गवर्नमेंट भी उन्हें देती है। इतना होते हुए भी उनकी औरतें उदासीन हैं, समझदार नहीं हैं, वे तैयार नहीं होती, वे गर्भवती बनना नहीं चाहती, नौ महीने पेट में पालना नहीं चाहती, प्रसूति की वेदना से गुजरना नहीं चाहती, इस झंझट में पड़ना नहीं चाहती, एक से अधिक बच्चा भी पैदा करना नहीं चाहती। कंटिन्यू उनकी मृत्यु दर बढ़ती जा रही है, डेथ का रेशियो बढ़ता जा रहा है, प्रजनन दर, फर्टिलिटी रेशियो कम होता जा रहा है। और इसीलिए आने वाले 25 साल में पूरी दुनिया से पारसी सदा सदा के लिए समाप्त हो जाएंगे, टोटल जीरो, सिर्फ 25 साल में। ये बात मैं 25 साल से कहता हूं। अब सरकार कहती है, अब स्वयं एक्स वाई जेड जो उनकी संस्था है वो भी कहती है पांच साल से कि हमारा पारसी समाज समाप्त होने को है। उसके बाद में मैंने कैलकुलेशन किया तो पाया आने वाले सौ साल सवा सौ साल में जैन समाज भी जीरो होने की तैयारी पर होगा, मुट्ठी भर बचा होगा। किसी गांव में पांच, किसी गांव में दस, किसी गांव में पंद्रह, पचास, सौ, बस इतने ही, सब समाप्त होने की तैयारी। आप कितने भाई थे? चार भाई। बहनें कितनी थी? चार। चार और चार आठ। एक पिताजी माताजी की आठ संतानें, यानी दो जनों ने मिलकर के दुनिया में आठ जैन दिए। दो जनों ने मिलकर दुनिया को आठ जैन दिए। उन आठ जैनों ने आठ जनों के साथ में शादियां की, वो सोलह हुए। उन सोलह ने मिलकर कितने जैन दिए? कम दिए। अब उनके उन आठ जनों ने, उन सोलह जनों ने कितने जैन दिए? नहीं दिए। किसी ने सोलह दिए, किसी ने भले इक्कीस दिए, पच्चीस दिए, पैंतीस दिए, लेकिन बत्तीस से अधिक तो लगभग नहीं दिए। उसके बाद में वे जो बत्तीस जने हैं, बत्तीस ने बत्तीस से शादी की, चौसठ हुए। उन चौसठ ने कितने दिए? चौसठ ने मुश्किल से चौसठ ही दिए। मेरा दावा है आने वाले पचास एक सालों में अपने जैन समाज में किसी भी बच्चे की कोई बुआ नहीं होगी, कोई चाचा नहीं होंगे, कोई मामा नहीं होंगे और मासी नहीं होगी। उसके बेचारे के कर्म फूटे, वो मामा के यहां जा नहीं सकेगा, ननियाल होगा ही नहीं। मम्मी अकेली होगी, शादी हो गई, खत्म हो गया। अथवा मामा होंगे तो फिर मम्मी नहीं होगी। समझ रहे हो आप? हम दो हमारे एक होंगे तो क्या होगा? यही होगा, मासी नहीं होगी। मम्मी की बहन हो तो मासी हो, भाई हो तो मामा हो, फिर पापा के भाई हो तो चाचा हो। पापा अकेले ही होंगे तो कोई चाचा नहीं, कोई बड़े पापा भी नहीं, कोई बुआ भी नहीं, पापा की कोई बहन नहीं तो, और बहन है तो पापा नहीं।
जब एक ही संतान हो या दो ही संतान हो तो क्या होगा? आप अपने माता पिता के आठ भाई बहन, हम माता पिता के सात भाई बहन, आप माता पिता के बारह भाई बहन, आप माता पिता के दो बहन, चार जने, यानी जितने हैं उससे कम से कम टू टाइम्स थ्री टाइम्स थे। अब आज की जो भी जनरेशन है, 20 साल, 22 साल, 25 साल, 24 साल की, या जो अभी स्टडी कर रही है, वो क्या सोचती है? वो इंदिरा गांधी की भजन गाती है, परिवार नियोजन किया जाए, हम दो हमारे दो, सुखी परिवार। समझ रहे हो? ये स्लोगन चलाया। अब आपको मालूम है एक और बात, सबसे पहले ये नीति चाइना ने चलाई थी, चीन ने, माओ के जमाने में, कि चीन में अत्यधिक मात्रा में जनसंख्या वृद्धि हो रही है, संसाधन यानी कि सामान कम पड़ जाएगा, पानी कम पड़ जाएगा, जमीन कम पड़ जाएगी, अनाज कम पड़ जाएगा, सब चीजें कम पड़ जाएगी, इसलिए पैदाइश कम करो। तो जबरन नसबंदी की जाती थी, दूसरी संतान आने नहीं दी जाती थी। चीन के माओ के जमाने के और माओ के बाद के ऐसे ऐसे क्रूर हिंसक अमानवीय प्रसंग हैं कि आठ साल की, आठ महीने की कोई गर्भवती लेडी हो और पता चले कि इस घर में आठ महीने की एक गर्भवती प्रेग्नेंट लेडी है और ये उसकी दूसरी संतान है, जबरन उसे वहां से घसीटते, हॉस्पिटल ले जाते, पेट काटते, बच्चे को बाहर निकाल के खत्म करते। इसमें मां मर जाए तो चलेगा, लेकिन दूसरी संतान नहीं चाहिए, चीन को जिंदा रखना है। इस कदर उन लोगों ने बहुत बच्चों को मारा, मम्मियों को मारा, जबरन नसबंदियां करवाई और कोशिश की कि दूसरी संतान नहीं चाहिए। अब इन, इन 15-20 सालों में चीन के अंदर बहुत भारी मात्रा में तकलीफ होने लगी। वहां का जो साइकिल है वो टूट गया, वो बैलेंस ही समाप्त हो गया, प्रकृति के साथ खिलवाड़ हो गया। अब चीन के अंदर छोटे बच्चे यानी जीरो टू सिक्स साल के बच्चों की संख्या बहुत कम है, युवानों की संख्या यानी 6 से 18 साल तक के कम है, फिर उसके बाद में 18 से 25 साल तक के कम है, 25 से 50 साल तक के कम है, लेकिन 50 से बड़े बहुत है। इतने सारे हैं कि उन 50 से बड़े 60, 70, 80, 90 साल के बूढ़ों को संभालने वाले कोई नहीं है। पूरा जनरेशन गैप आ गया। अब इन 5 वर्षों में चीन की माओवादी सरकार ने ही नीति में परिवर्तन किया है। अब वो कहते हैं हम दो हमारे एक नाकाफी है, हम दो हमारे एक बराबर बात नहीं है, हम दो हमारे एक नुकसानकारक बात है, हम दो हमारे एक चीन के लिए घातक होगा, इसलिए क्या हो, हम दो हमारे दो कम से कम होना चाहिए।
तो पारसी समाप्त हो रहे हैं, इसके बाद में सबसे अधिक जैन समाप्त होंगे। आप जो बड़ी मारवाड़ के पुराने जमाने के लोग हो, वो तो फिर भी थोड़े बहुत अभी तक समझे हुए हो। गुजराती लोग तो बिल्कुल इस बात को भूल चुके हैं। मारवाड़ी भी जो बहुत प्रोग्रेसिव है, बेंगलोर, चेन्नई, कोलकाता, हैदराबाद या फिर दिल्ली, लखनऊ, नागपुर, कानपुर, अहमदाबाद, सूरत, मुंबई में रहते हैं, वे सब लोग पढ़ लिख करके ये माइंड ही सेट कर लिए हैं कि जीवन में एक ही संतान होनी चाहिए, मेल हो तो भी ठीक है, फीमेल हो तो भी ठीक है, एक ही संतान हो, ऐसा सोच लिया गया। तो ऐसे कई कई परिवार हैं जिनका जनरेशन रेशियो समाप्त होने को है, बिल्कुल समाप्त होने को। आने वाले जमाने में ऐसा होगा कि आपकी जनसंख्या, आपकी संख्या आधे प्रतिशत भी नहीं होगी, अभी भी आधे प्रतिशत ही है, और उसके बाद में आपके पास पास में आपके विरोधियों की संख्या इतनी होगी कि बिल्कुल मैं आपको कहता हूं पचास साल के बाद में आपकी बहन बेटियों को दिन के उजाले में कहीं से कोई भी उठाएगा। आपको चुपचाप जिंदा रहना है तो उन्हें सौंप देना पड़ेगा कि ले जाओ गिफ्ट। देखना आप, वो समय आएगा। कभी भी आपके बच्चे की कनपट्टी पर कोई भी बंदूक रखेगा और कहेगा कि धर्म परिवर्तन कर, और उसे धर्म परिवर्तन कर देना पड़ेगा। वैसे मैं बहुत ज्यादा बोलता हूं ऐसा लोग कहते हैं, मैं बहुत गुस्सेल हूं ऐसा भी लोग कहते हैं, मैं अलग-अलग प्रकार के विषय उठा लेता हूं ऐसा भी लोग कहते हैं। मुझे कुछ परवाह नहीं होती कौन क्या कहता है। आज एक बात और कह देता हूं कि अगर आपको पैदा ही करना हो और एक ही पैदा करना हो तो मेरा निवेदन है कि पैदा करना ही छोड़ो, क्योंकि एक पैदा करके तो उसके लिए आप नरक पैदा करोगे, वो दुखी दुखी हो जाएगा। जरा मनोवैज्ञानिक दृष्टि से देखो कि कोई इंसान शांतिपूर्वक दुनिया में जी कैसे सकता है। उसके मित्र चाहिए तो जी सकता है, उसका परिवार चाहिए तो जी सकता है, उसको कहीं ना कहीं सुकून चाहिए कि कोई उससे बात करें, उसका अपना कोई हमदर्द हो तो जी सकता है। जब वो अकेला होगा, उसके मामा नहीं तो वो कभी ननिहाल जा नहीं सकता, उसके मौसी नहीं यानी सेकंड मां नहीं, मामा यानी डबल मां, दो मां इकट्ठी हो तब मामा। कभी मां चली जाए ना तो मासी और मामा बच्चे को संभाल सकते हैं, ठीक है। तो मामा नहीं, मासी नहीं, बुआ भी नहीं, चाचा भी नहीं। वो स्ट्रगल करेगा कैसे? वो पुकारेगा किसको? वो बुलाएगा किसको? वो किसके यहां सहारा लेगा? किसका हेल्प लेगा? क्या करेगा? कभी विकट स्थिति आएगी, तकलीफ आएगी। आपको कभी तकलीफ आई, आपके भाई के यहां चले गए, भाई को तकलीफ आई, आपके यहां आ गए, भाई को तकलीफ आई, आपने हेल्प कर दी, आपको तकलीफ आई, भाई ने हेल्प कर दी, ठीक है। समय समय पर मम्मी आप सब जने मामा के यहां गए, मामा आपके यहां आए, मुसाला आया, समझ रहे हैं ना। हाँ, बत्ती सी झिलाते हैं, पत्रिका देने जाते हैं, ये सब आया। किराए के मामा लाने पड़ेंगे बत्तीसी झिलाने के लिए, किराए के।
मासी कोई नहीं होगी, बहन नहीं होगी, भाई होगा तो, और भाई होगा, अरे भाई नहीं होगा तो बहन होगी, उसके कोई भाई नहीं होगा, यानी कि रक्षाबंधन भी नहीं होगा। ये भी the end है, उसके लिए भी किराए की बहनें लानी पड़े अगर रक्षा पोटली बांधनी है तो। जनरेशन सिस्टम क्या काम करता है आप देखना, बहुत बड़ी ऐतिहासिक भूल हो रही। ईसाई ये बात को समझते हैं, यहूदी इस बात को समझते हैं। हिटलर ने सेकेंड वर्ल्ड वॉर में, हिटलर ने सेकेंड वर्ल्ड वॉर में एक करोड़ यहूदियों को मारा था, एक करोड़ यहूदियों को मारा। इसके सिवाय मुसलमानों ने भी एक डेढ़ करोड़ यहूदियों को मारा है। इतने मरने के बाद में भी यहूदी मुट्ठी भर बच गए थे। जैसे ही आज से साठ साल पहले इजराइल स्वतंत्र हुआ, उसके पहले प्रधानमंत्री ने विश्व के नाम और विशेष करके यहूदी समाज के नाम पहला रेडियो प्रवचन दिया, पहला उद्घोषणा की, पहला प्रवचन दिया। प्रधानमंत्री बनते ही किसके? इजराइल के प्रधानमंत्री ने पूरे जूइस, सब यहूदी कट्टर लोग, ये मुसलमान नहीं हैं, ये ईसाई नहीं हैं, इनका धर्म मुसलमानों से और ईसाइयों से 500 साल पुराना है। ये बोलते हैं कि हमारा धर्म 3000 साल पुराना, हम जंगलों से आए, आदिवासी थे 3000 साल पहले, हमारी मस्जिदें अलग, हमारा धर्म अलग, हमारे ग्रंथ अलग, हमारी परंपरा अलग। हमारे बाद, हमारे 500 साल के बाद में आए ईसाई, यानी ईसाइयों का इतिहास 2500 साल पुराना, और वो कहते हैं उसके बाद में 500 साल के बाद में आए मुसलमान, यानी ईसाइयों के बाद में 500 साल यानी 2000 साल पुराने मुसलमान। ये इजराइल के लोग जैसे ही प्रधानमंत्री बने, जैसे ही स्वतंत्र हुए, पहले रेडियो संदेश में उन्होंने कहा, मैं सभी इजरायली माताओं से निवेदन करना चाहता हूं कि मशीनों से बच्चे पैदा नहीं हो सकते। मैं टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में इजराइल को टॉप पर ले जाऊंगा, इकोनॉमी के क्षेत्र में भी इजराइल को टॉप पर ले जाऊंगा। हम मेहनत का लोग हैं, परिश्रमी हैं, उद्योग जानते हैं, बुद्धि हमारे पास में है, हम मिले जुले हुए हैं, हमारा सामाजिक संगठन जोरदार है, हम एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं, हमारी सरकार भी सपोर्ट करेगी, हम कुछ भी कमी नहीं छोड़ेंगे। एक भी इजरायली यानी एक भी यहूदी दुनिया में परेशान नहीं होगा, उस लेवल पर ले आएंगे। लेकिन कितना भी मैं कर लूं, मशीनों से बच्चे पैदा नहीं हो सकते। इसलिए माताओं से कहना चाहूंगा कि जितने हिटलर ने मारे हैं, जितने इन मुसलमानों ने मारे हैं, उसकी भरपाई करने और समाज में गौरव से जीने, आगे कभी कोई हमारे ऊपर युद्ध या आक्रमण हो और हम नामो निशाना मिटा दें अपना, हम जिंदे रहें, स्वाभिमान से जीते रहें, हमारा इजराइल का धर्म जिंदा रहे, इसके लिए अधिक से अधिक तुम पैदाइश करो। साठ साल के अंदर इजराइल की माताओं ने इतने बच्चे पैदा किए, सुनो आप, साठ साल में इतने बच्चे पैदा किए कि जितने मुसलमानों ने मारे थे उसकी भरपाई हो गई, जितने हिटलर ने मारे थे उसकी भरपाई हो गई।
जितने मुसलमानों के जमाने में थे उससे भी ज्यादा हैं अभी, जितने हिटलर के जमाने में थे उससे भी ज्यादा हैं अभी, भरपाई हो गई। इंटेल है, इंटेल कंप्यूटर के लिए जरूरी है। अभी इंटेल का कौन सा वर्जन है? आई इलेवन, आई इलेवन आ गया। ये कंपनी किसकी? जुइस की, इजराइल की है, है दूसरी जगह, लेकिन मालिक कौन? इजराइल। माइक्रोसॉफ्ट जहां काम करते हैं, ये माइक्रोसॉफ्ट जो है वो भले ही अंग्रेज है, समझ रहे हैं, लेकिन कंपनी का मालिक कौन? इन्वेस्टमेंट किसका? इजरायली का। एप्पल, आईफोन भले अमेरिका में है, मालिक कौन? इजरायली। जितने दुनिया में बड़े बड़े फोर्ड कंपनी, कारों की कंपनी, बहुत बड़ी कंपनी, भले अंग्रेज उसका मालिक है लेकिन मालिक नहीं है, खाली शेयर होल्डर है, मालिक कौन? इजरायली। जितने शस्त्र अस्त्र बनाने वाली कंपनियां हैं अधिकांशतया इजरायली, जितनी अलग अलग चीजें बनाने वाली कंपनियां हैं अधिकांशतया उसके मालिक इजरायली। ये अभी गाजा पट्टी की मगजमारी में सब देश चुपचाप बैठे हैं, तो वो इजराइल की इकोनॉमी के कारण बैठे हैं। बड़े बड़े इजरायलियों ने अमेरिका को और अन्य अन्य देशों को दबा दिया है कि चुपचाप बोलोगे नहीं, ये तुम्हारी इकोनॉमी तहस नहस कर देंगे, सब कुछ यहां से उठा लेंगे अभी। इसलिए सब अंदर से सपोर्ट करते हैं। ऐसा कभी नहीं होता कि युद्ध छिड़ने के बाद, युद्ध छिड़ने के बाद अमेरिका का राष्ट्रपति उस देश में चला जाए, ऐसा कभी नहीं होता, कभी नहीं होता। इतना सेफ साइड उसे रखा जाता है, इतनी जोरदार सिक्योरिटी होती है, ऐसी जोखिम में वो पड़ते नहीं। लेकिन अमेरिका के इजरायलियों को नाराज न होने से बचाने के लिए, सहानुभूति देने के लिए, युद्ध छिड़ने के बाद में भी इन विश्व के इतिहास में पहली बार विश्व इतिहास में पहली बार इतना युद्ध छिड़ने के बाद में भी अमेरिका के राष्ट्रपति को इजराइल जाना पड़ा। ऐसे मजबूत लोग। आप ये सोचते हो कि हम जैन हैं, बहुत बुद्धिशाली हैं। नहीं, दुनिया के सबसे बुद्धिशाली जातियों में इजरायली माने जाते हैं। एक सौ उनसत्तर नोबेल प्राइज उन्हें मिले हैं, विश्व के सर्वाधिक नोबेल प्राइज है। कितना? राजस्थान के क्षेत्रफल से भी छोटा, जितना अपने राजस्थान का क्षेत्रफल है उससे भी छोटा, और पूरा रेगिस्तान, रेगिस्तान को उन्होंने हरा भरा बना दिया। क्या क्या चीजें काम कर रही? बुद्धि काम कर रही, श्रद्धा काम कर रही, निष्ठा काम कर रही, एकता काम कर रही, भाईचारा काम कर रहा, सपोर्ट करने की भावना है। अपने यहां पर तो टांग खिंचाई काम करती है।
टांग खींचनी हो तो आगे, <clears throat> निंदा करनी हो तो आगे, मगजमारी करनी हो तो आगे, बंटवारा करना हो तो आगे, एक संघ के दो संघ बनाने हो, एक स्थानक के दो स्थानक बनाने हो, एक मंडल का दो मंडल बनाना हो तो आगे। मुझे बताओ, दो स्थानक के एक स्थानक कभी बने हैं? दो मंदिरों का एक मंदिर कभी बना है? कभी नहीं। एक का दो बनेगा, दो का एक नहीं। और वे तो पूरी दुनिया में बिखरे हुए थे, साठ साल तक शरणार्थी के तौर पर बिखरे हुए रहे। समझो कि यहां बेंगलोर में भी दो इजरायली शरणार्थी के तौर पर, रिफ्यूजी के तौर पर रहे हों, और कहीं सब्जी मार्केट में या फल सब्जी खरीदने के लिए आमने सामने मिल जाएं, यहूदी के बच्चे हों, नौ नौ साल के भी, जैसे ही देखें और भाषा सुने और समझ में आ जाएं कि he is Jewish, ये इजरायली है, उसको भी समझ में आ जाए कि he is Jewish, ये इजरायली है, तुरंत कहेंगे, गले मिलेंगे, हक करेंगे, जान पहचान नहीं, क्या कहेंगे? जूइश धर्म की जय हो, यहूदी धर्म की जय हो, इजराइल की जय हो। वापस मिलेंगे, जिंदे रहे तो कहां? तो इजराइल में, यहां नहीं, यहां तो अभी हम टेम्पररी हैं, अपने को इजराइल जाना है। नौ साल के बच्चे भी साठ साल पहले दुनिया में इस प्रकार इजरायली बोलते थे। अपने बच्चों को तो नौ साल की उम्र में खड़ा होना, छींकना, धोना भी नहीं आता, सिखाना पड़ता है। समझ रहे हो आप, हम इतने कमजोर हैं मेंटली। कहने को भले कहते हैं कि लोकोत्तर शासन के हम अनुयायी हैं, लेकिन हम वो ग्रोथ खड़ी नहीं करते, वो श्रद्धापूर्वक समर्पण नहीं करते। हमें तो कपड़े खरीदने, मौज शौक करने, गीत गाने, मेहंदियां लगाने, होटलों में जाने, एब्रोड जाने, क्रिकेट खेलने, सट्टा खेलने, ड्रग्स लेने, या फिर हुक्का पार्लर में जाने, यूं आईब्रो वगैरह करवाने, कहाँ कहाँ टैटू करवाने, इधर टैटू, मुझे शर्म आ रही है, मजाक नहीं करता, लड़कियों के इधर टैटू, इधर टैटू, इधर टैटू, तो इधर टैटू कौन बनाता है? लड़का बनाता है कि लड़की बनाती है? क्या सोच रहे हो आप, हम कहाँ जा रहे हैं? और अभी ये युद्ध छिड़ा, बड़ी बड़ी इजरायली लड़कियां, या तो वो माँ है या वो कुमारी है, अलग अलग देशों से आई, और अगर माँ है, पति को कहती है या तो अब जाओ बच्चों को मैं संभालती हूं, या फिर मैं जाती हूं बच्चों को आप संभालो। तो कहीं कहीं पति दोनों बच्चों को संभाल रहा है, और ये पूरा बख्तर बांधकर करीब चालीस किलो वजन बारूद का ठोकर, हाथ में गन लेकर, और लड़कियां देखो आप, तो मैंने फोटो में देखा, वीडियो में देखा, अपनी लड़कियों को टक्कर मारे, ऐसी लाजवाब खूबसूरत एकदम नौजवान लड़कियां, ऐसे नहीं कि गई गुजरी एकदम काली टेढ़ा नाक टेढ़ी आंखें बाड़ी कानी, वैसी नहीं, अच्छी अच्छी एक एक हीरोइन बने ऐसी लड़कियां, और जंग में खड़ी है। क्या उनकी ताकत है।
अपन तो कभी बाजार में जाते हैं ना, कोई लगा भी देता है या उल्टी नजर से देखता है तो भी एक बार कोल्हापुरी निकाल नहीं सकते हैं। ऐसे तो आप लूज लोग हैं, डरपोक हैं, बस खाली मेहंदियां लगाना, ब्यूटी पार्लर में जाना, लटके मटके करना, इधर से बाल कटवाना, इधर से उगाड़ा रहना, उधर से उगाड़ा रहना। कई बार मंदिरों में जाता हूँ, देखता हूँ मेरे सामने जैसे कोई लेडीज आ गई हो तो मुझे होता है यार इसकी पीठ का दर्शन करें कि भगवान का दर्शन करें, कैसे कपड़े पहने हैं, साला शर्म नहीं आती ऐसे कपड़े पहन के तुम आ गए, तुम क्या कह रहे हो, क्या शोभा देता है, क्या ऐसा करना ही जरूरी है तभी नारित्व शोभा देगा। और उनको देखो वो कैसे लोग हैं, ऐसी कौम जिंदी रह जाती है। और ये कौम महावीर की ईमानदार, शाकाहारी, किसी का बुरा नहीं करने वाली, ये क्या पहने क्या खाएं, कितना होटलों का रिवाज बढ़ा, कितना नौकरी का दिमाग में आ गया औरतों के, लड़कियों के, नौकरी करनी है। अरे क्या नौकरी करनी है, तुम नौकरी करोगी तो फिर मां कौन बनेगी, घर कौन संभालेगा, बच्चों का क्या होगा। छत्रपति शिवाजी की मां, छत्रपति शिवाजी के देहांत, पिताजी के देहांत के बाद में एक बार जरूरी काम से किले से बाहर निकली, रायगढ़ के किले से, और जा रही थी काम के लिए, साथ में पूरे बख्तर बंद लोग थे। और दाई को बोलती हुई गई कि मैंने दूध पिला दिया है, छत्रपति सोया है, बराबर संभालना। चारों तरफ छत्रपति के एक कॉर्डन का पहरा, बाद में दूसरे कॉर्डन का पहरा, किले के पास तीसरे कॉर्डन का पहरा, किले के बाहर चौथे कॉर्डन का पहरा, छत्रपति को जिंदा रखने के लिए कि यही अब हिंदू भविष्य है, हिंदुस्तान का भविष्य है, इस प्रकार। और मां भी जोरदार, पिताजी गुजर चुके, गई, वापस आने में उसको देरी हो गई, देरी हो गई तो छत्रपति उठ गए, रोने लगे, ज्यों त्यों करके उसे सुलाने की कोशिश की, नहीं सोए। दाई ने अपना स्तनपान करा दिया, जैसे ही दूध मिला छत्रपति ने पी लिया, छत्रपति सो गए। फटाफट सीधा ही घोड़ा, जहां छत्रपति हैं वहां पर मां का गुस्सा, भागती हुई आई, उसे मालूम पड़ गया था कि टाइम हो चुका है, छत्रपति उठ गए होंगे, रो रहे होंगे। वहां पहुंचा, वहां पहुंचा तो मां देखती है कि छत्रपति तो सोए हैं। दाई को बुलाया, इधर आ, ये उठे नहीं क्या? तो क्या उठे थे, फिर रोए नहीं, मुझे पुकारा नहीं? तो क्या पुकारा था, फिर क्या हुआ, सो कैसे गए? तो कि बहुत रो रहे थे, मैंने किले पर चढ़ करके देखा दूर दूर तक भी कहीं धूल नहीं उड़ रही थी, यानी आप लोगों के आने का कोई आ, संभावना दिखाई नहीं दे रही थी, लेट हो जाएगा, ये बहुत रो रहे थे, मैंने अपना स्तनपान करा दिया। कि नालायकिन, तू कौन होती है मेरे बच्चे को दूध पिलाने वाली? तुझे मालूम है मुझे बच्चे को कैसे बनाना है, मुझे क्या देना है, मेरे बच्चे में कितनी संभावनाएं खड़ी करनी है, मैं और हमारी परंपरा क्या सोच रही है? तुम नौकरानी हो, तुमको यह करने की आवश्यकता क्या थी? माँ ने छत्रपति को उठाया, यहाँ से पकड़ा, दोनों अंगुली अंदर डाली, ओए ओए करके सब दूध बाहर निकाला, उल्टियाँ करवाई, अधमुए हो गए छत्रपति। फटाफट आदमियों से कहा, जंगल से ये जड़ी बूटियाँ लेके आओ। फटाफट लाई, पत्ते गर्म किए, छत्रपति को सब जगह बांधे, कपड़े में लपेटा और दूध पी के सुलाया। इस कदर उल्टियाँ करवाई कि छत्रपति मरने जैसे हो जाएँ। माँ ने कहा, नहीं, इस पेट में दूसरे का दूध नहीं जा सकता, मुझे दिमाग से और दूध से एक नया योद्धा खड़ा करना है। भले इसके बाप चले गए हैं, लेकिन इसके बाप का खून लजाना नहीं है, मजबूत करना है। समझ रहे हो आप? और हम तो रोज जोमेटो में जिम करके खुश होना चाहते हैं, बाजारों में जिम करके जिंदगी बिताना चाहते हैं, बच्चों को नौकरों के भरोसे रखना चाहते हैं। अब तो बड़े बड़े सिटीज में बेबी घर हो गए हैं। अगर पप्पा को नौकरी जाना है, मम्मी को नौकरी जाना है, सवेरे बच्चे को उस बेबी घर में जमा करवा दो, शाम को वापस आओ, वहां से वापस हैंड ओवर ग्रहण कर लो। जैसे सामान एक किलो वहां जमा करवाया, वापस ला करके प्राप्त कर लो। बस उस आठ घंटे में वो बच्चा क्या करेगा, किन के बस भरोसे रहेगा, कैसे रहेगा, भगवान जाने। मालूम है बेंगलोर का एक वीडियो है, देखा है क्या? मेरे पास में आया था, अभी है अर्जुन के पास, सेव है। मुझे वो आ, जब कपल शिविर होता है तब दिखाने के लिए वो रखा हुआ है कि देखो क्या हालत होती है बच्चों को अगर चाइल्ड होम में हम डालते हैं, टेम्पररी भी देते हैं पाँच घंटे के लिए, जरूर वहां लड़कियां हैं, खिलाती हैं, पिलाती हैं, सब करती हैं, बच्चों के साथ में बच्चों को छोड़ती हैं। एक कमरे के अंदर बड़ा अच्छा कमरा है, वहां खिलौने के साथ में आठ नौ बच्चों को छोड़ दिया गया। किसी ने आ, इस प्रकार ऊपर जाली से वहां के वेंटिलेशन से सब दिखाई दे रहा है, तो यहां से वीडियो लिया है, तो यहां की जाली से वहां का वेंटिलेशन और उसके नीचे का पोर्शन, हॉल का आधा पोर्शन दिखाई देता है, उसके आगे रे कैमरे में से वो बात कट जाती है। अगर बच्चे इस तरफ आ जाएं तो दिखाई नहीं देता, उस तरफ रहते हैं तो दिखाई दे रहा है। एक बच्चा दूसरे एक बच्चे के बाल खींच रहा है, जिस बच्चे के बाल खींच रहा है वो बच्चा सीधा है, वो रिटर्न कुछ कर नहीं पा रहा है। ऐसे के खींचा, वो बच्चा गिर गया, वो बच्चा रो रहा है। फिर इस बच्चे ने जिसने बाल खींचे थे वो चला गया, दूसरा एक बच्चा आया, इसको लात मारी, वो और रो रहा है, फिर वो चला गया। तीसरा एक बच्चा आया, उसने उस पर सूसू कर दी, फिर दोनों हंस रहे हैं। थोड़ी देर के बाद में दूसरा एक बच्चा आया, वो दोनों मिलकर के उस बच्चे को मार रहे हैं। करीब 20 मिनट तक ये वीडियो कंटिन्यू चल रहा है, नॉन स्टॉप, बिना एडिटेड है, कोई एडिट नहीं किया है। 20 साल तक दो बच्चों की हलाली हो रही है, क्योंकि अलग-अलग संस्कारों के बच्चे होते हैं, अलग-अलग स्वभावों के होते हैं, अलग-अलग वृत्तियों के होते हैं, अलग-अलग धर्मों के भी हो सकते हैं, अलग-अलग माँ-बाप के खूनों के हो सकते हैं। ऐसे में हमारे बच्चे अगर बराबर तरीके से पोषित ना हो तो उनका निर्माण नहीं हो सकता।
मेरे घर में हम सात पैदा हुए, एक की भी प्रसूति हॉस्पिटल में नहीं हुई, सबकी घर में दाई आती, दो मिनट के अंदर काम क्लियर, कोई सिजेरियन नहीं, सबके सब नेचुरल डिलीवरी। सबकी मम्मियों के ऐसा था, समझ रहे हो आप? आप समझ भी नहीं पा रहे हो। देखना आप, मैं आज जो बोल रहा हूं, दस साल पंद्रह साल के बाद में नई मम्मियां और नए पप्पा मेरी बात से सहमत होंगे कि औलादों को पैदा करना और बड़ा करना एक मनोवैज्ञानिक मनोवैज्ञानिक पूरा काम है। बहुत बढ़िया, आप जो चाहो वे पैदा कर सकते हो, जैसा चाहो वैसा। मैं thank you कहता हूं मेरी अनपढ़ मां को, जिसको आई लिखनी नहीं आती थी, वो अंगूठा छाप थी। मेरे पिताजी मात्र थर्ड स्टैंडर्ड पढ़े थे, लेकिन कम से कम उन्होंने सात पैदा किए तो एक बच्चा यहां आ तो सका, जिन शासन के लिए कुछ कर तो सका। इसीलिए हम कभी सोचें कि हम किस प्रकार अपना जीवन जिएंगे, समाज को, धर्म को, परिवार को कैसे खड़े करेंगे, कैसा बड़ा करेंगे। ज्यों त्यों पहनकर, ज्यों त्यों रहकर। अब ग्यारह बजे दस बजे अकेली लड़कियां बाहर रहती है, फिर आती है, फोन उनके पास में है, हार्मोन्स परिवर्तन का समय है, वो सेवनटीन की है, एटीन की है, नाइनटीन की है, जवानी के दिन हैं, कौन मिलता है, किसके साथ तुम रह रही हो, तुम्हारी भावनाएं कैसी हैं। ईमानदारी से कहना, आप सब जवान लोग और आप सब जवान बहनें बाबर उस उम्र से गुजरे हो, आपको नहीं होता कि हार्मोन्स परिवर्तन में कैसे कैसे विचार पतित हो सकते हैं, कैसे कैसे चांस मिल सकते हैं। इसलिए पुराने जमाने में लड़कों के साथ में लड़कियों की बातें नहीं होती थी, पर पुरुषों के साथ में नहीं होती थी, बिल्कुल नहीं होती थी। जेठ के साथ में भुजाई बोलती नहीं थी, बिल्कुल नहीं, अच्छा नहीं लगता था। जब भी महिलाएं अंदर काम कर रही होती थी और जेंट्स अंदर आते थे तो नकुचे पर यूं आवाज करते थे टक टक, ताकि उन्होंने अगर साड़ी वाड़ी नीचे रखी हुई हो, ज्यों त्यों कपड़े हों, बराबर कर लें कि जेंट्स अंदर आ रहे हैं। और जब तक टक टक ना करें तब तक कोई जेंट्स अंदर नहीं आता था, क्योंकि अंदर बेटी तो है, खुद की पत्नी भी है, खुद के बेटे की वाइफ भी है, हो सकता है भाई की वाइफ भी हो, सब महिलाएं अंदर हैं। तो घर के अंदर आने के पहले अपने ऐसे रिवाज होते थे। क्या मर्यादा थी, वो क्यों थी? वो महिलाओं पर अत्याचार नहीं था, वो महिलाओं की रक्षा थी, वो महिलाओं की गरिमा थी, वो महिलाओं की सुरक्षा थी। आज तो आज शादी होती है, कल तलाक होता है, आज सगाई होती है, कल टूटती है। कैसी नौबत आई है समाज में। समाज में बहुत बड़ी मात्रा में अंतर्विग्रह खड़ा हो गया है। सासू और बहू के नहीं बने ये बात तो समझ में आ रही है, पति और पत्नी के नहीं बन रहा छोटी मोटी बातों के लिए। शादी करके लड़कियां वापस आ रही, एक एक संतान की मां बन के भी वापस आ रही। कितना ईगो है दोनों में, कैसे कॉम्प्रोमाइज होगा, कैसे जियोगे, क्या धर्म ले जा रहा, क्या सीखा हमने महावीर भगवान की परंपरा से? सहिष्णुता कहां, प्रेम कहां, मैत्री कहां, सद्भावना कहां, शांति कहां, सामंजस्य कहां, क्षमा की भावना कहां? कैसे समाज का प्रादुर्भाव आगे बढ़ेगा? भले स्थानक बन जाए, मंदिर बन जाए, हर साल चौमासे हो, तिक्कुत होन, अबूटी होन, मुपत्ति पहनो ने हाथ में रखो, कभी पूजा होन, कभी और कुछ होन, पौषध होन, बड़ी बड़ी तपस्याएं होन, तेला होन, बेला होन, लेकिन समाज के अंदर के संस्कार ही टूट गए तो क्या होगा? कभी आपने रीड किया है बेंगलोर में कितने बच्चे हुक्के लेते हैं?
मुझे शिविर के अंदर कुछ लड़कियों ने कहा था कि जैन लड़कियाँ सिगरेट भी पीती है, हुक्के तो पीती है, सिगरेट पीती है। आठ नौ लड़कियाँ खड़ी थी, उसमें से एक सहेली ने मुझे कहा कि यूँ, फिर मैंने पूछा क्या, तो कि बाद में बताती हूँ। ठीक है, दो मिनट में बाद में कहा, मुझे कहा गुरुजी ये सिगरेट पीती है, ये हमारी पड़ोसिन है, इसकी मम्मी ने बहुत जिद की, इसलिए हम साथ में शिविर में आए हैं। मैं आने वाली थी, ये आने वाली नहीं थी। ये किन के साथ में सिगरेट पीती है उन लड़कों को भी मैं पहचानती हूँ। अब ऐसे सब जो होंगे वो छत्रपति की, पृथ्वीराज चौहान की, या महाराणा प्रताप की, या कोई हेमचंद्राचार्य की, या कोई आनंद ऋषि जी की, या कोई बुद्धिसागर सूरी जी की, या कोई आचार्य तुलसी जी की माँ बन सकती है क्या? नहीं बन सकती। महान औलादों को पैदा करने के लिए महान माता पिता चाहिए, समझदार चाहिए, ताकतवर चाहिए, बुद्धिशाली चाहिए, पवित्र चाहिए, तब जाके ऐसी औलादें पैदा होती है। अब ये सब सिखाया जाता हूं या ये सब सीखने को मिलता हूं और परिवार में इसकी कोई चिंता ही ना हो। आप तो फिर भी ज्यादातर लोग इधर मध्यम परिवारों के हो, बहुत ज्यादा हाई नहीं। मैं जब ये गया पार्क वेस्ट ना, पार्क वेस्ट में वगैरह, वहां का कल्चर देखा तो मेरा तो दिमाग ही नहीं काम कर रहा। सवेरे देखो, शाम को देखो, दोपहर को देखो, सब लड़कियां इतनी इतनी चड्डियां पहन के ही घूमती है, बेचारे लड़कों को शर्म आए। और वहां पर रिलीजियस एक्टिविटीज प्रतिबंधित है, ढोल बजाने का नहीं, महाराज साहब को लाने का नहीं, व्याख्यान रखने का नहीं, माइक बजाने का नहीं, पूजा करने की नहीं, पाठशाला ज्ञानशाला चलाने की नहीं। एक फ्लैट में एक स्थानकवासी भाई ने फ्लैट खरीदा और ज्ञानशाला शुरू की, पास वाले ने पुलिस को कंप्लेंट की। किस आधार पर कंप्लेंट की? कि बाहर बहुत जूते पड़े। अरे बेवकूफ, हमारे दरवाजे पर पड़े, तेरे दरवाजे पर थोड़ी जूते पड़े। तो भी उसको तकलीफ कि यहाँ जूते क्यों उतारे। बच्चे आए पचास, तो पचास जोड़ी जूते बाहर थे, वो अपने दरवाजे पर थे, तेरे दरवाजे पर नहीं, तो भी कंप्लेंट कर दी। इसीलिए बहुत अधिक कल्चरल हो जाना कि वाह हम तो बहुत हाई फाई सोसाइटियों में रहते हैं, कोई फायदा नहीं है। बहुत धनवान होने का और इस प्रकार पैसे खर्च करने का। पुराने जमाने के स्थानकवासी मंदिर मार्गी या तेरापंथी बड़े बड़े श्रेष्ठी थे, तो वो साधु संतों से, स्थानकों से, तेरापंथ भवनों से डायरेक्टली जुड़े हुए थे। उन्होंने अपना तन मन धन धर्म के लिए, समाज के लिए, साधु संतों के लिए, धर्म और अन्य परंपराओं के लिए न्योछावर किया, तब ये परंपराएं पोषित हुई। यूँ ही कोई बड़े बड़े मंदिर या बड़े बड़े ऐतिहासिक तीर्थ स्थान नहीं बन गए, बहुत देना पड़ा। इसीलिए मैं कहना चाहता हूं, मैं आप लोगों को यह नहीं कहूंगा कि तुम मंदिर जाओ, लेकिन मैं ये कहना चाहूंगा कि तुम अन्यत्र कहीं ना जाओ, बिल्कुल ना जाओ, हरगिज ना जाओ। सब जगह नहीं झुकोगे, हर किसी को अपना नहीं मान लोगे। अरिहंत परमात्मा को छोड़ के किसी को नहीं मानना है। अरिहंत परमात्मा के धर्म और शासन में जो है वही मानना है। मैं मंदिर मार्गी हूं और फिर भी यहां आया हूं। मैं आपको मंदिर मार्गी बनाने नहीं आया हूं, लेकिन धर्म की कुछ सच्ची अच्छी बातें आपको कहने आया हूं। किसी भी हालत में आपके समाज में कहीं पर भी कोई व्यसन हो तो वो रुकने चाहिए, खोटी आदतें या परंपराएँ हो तो रुकनी चाहिए।
जैसे बड़ी बड़ी शादियों में, शादी बड़ी बड़ी शादियों में साड़ी पहनाने वाले लोगों को हायर किया जाता है। लड़के आते हैं और साड़ियां पहनाते हैं। अपनी लड़कियों को वो साड़ियां पहनाए, ये मंजूर कैसे हो? मेहंदी लगाने वाले भी लड़के आते हैं, यहाँ यहाँ तक हाथ पकड़ के लड़की लड़की को, बहू रानी को, सबको मेहंदियां लगाते हैं यहाँ यहाँ तक, फिर पैरों में लगाते हैं और लड़के लगाते हैं। हम लगाने देते हैं, भले दो लड़कियां साथ में बैठी हों, दो बहुएं बैठी हों, सबको मेहंदी लगा रहे हों, लेकिन ये उचित है क्या? अच्छा है क्या? इससे वर्जनाएं टूटेगी नहीं क्या? कोल्हापुर में गुजरी में एक परिवार रहता है, मैं उन्हें पहचानता हूं। उस परिवार में एक बहू रानी बन करके आई लड़की, शादी को छह महीने हुए, छह महीने के बाद में भाग गई। पुलिस को बहुत पैसा खिलाया, खोजबीन की तो पता चला सामने जो दर्जी रहता है उसके साथ भाग गई। लड़की का पियर पक्ष है उसके पास में कम से कम होंगे 500 करोड़, और लड़की का ससुराल पक्ष है उसके पास में भी होंगे कम से कम 500 करोड़। लड़की से पकड़ने के बाद में उसको पूछा कि तुम्हारे और तुम्हारे पति के कभी विवाद हुआ? तो कि नहीं। तुम्हारे और तुम्हारी सासू माँ के कोई झगड़ा हुआ? तो कि नहीं। छह महीने में तुमको कभी खाने का, पीने का, ओढ़ने का, पहनने का, जाने आने का कोई रिस्ट्रिक्शन था? तो कि नहीं। तो भी चली गई। समझ रहे हो निष्ठा कहां है? किन को आप देखते हो, किन से मिलते हो, किन से आंखें टकराती है, क्या हो रहा है? इसीलिए इसीलिए कहा था कॉस्मोपॉलिटन समाज के बीच में नहीं रहना होता, अपने समाज के बीच में रहना ही आपके लिए उचित है, वही आपकी सुरक्षा का प्रबंध है। कोई चांस नहीं लेने चाहिए। मैं ईमानदारी पूर्वक कहता हूं, इन सबसे भी ये बातें करता हूं, मैं उस जमाने से गुजरा हूं, इसीलिए मैं कहता हूं कोई लड़की हमारे यहां पर ना आए, आवश्यकता नहीं है। कोई अकेली महिला ना आए, मैं मिलना नहीं चाहते। और महिलाएं आए तो बड़ी महिलाओं के साथ में आए, लड़कियां आए तो साथ में आए, और सूर्यास्त के बाद में ना आए, बहुत जरूरी होता है। हम कोई चांस न लें और कोई चांस न दें, तब जाकर के जीवन की पवित्रताएं बचती है। यूं नहीं बचता, यूं नहीं होता। अब नौकरी करनी है, शादी के बाद में भी और शादी के पहले भी आप खूबसूरत हो, ऐसे कपड़े पहने हुए हैं, हार्मोन्स परिवर्तन के बाद में आपके अंग उपांगों का सबका विकास हो गया है, आप जाती हो। अब उस आ, ऑफिस के अंदर कितने दूसरे सारे लोग काम करते होते हैं, क्या किसी से आंखें नहीं मिलती? क्या वो हमको नहीं देखते? अच्छा, वो हमको देखते हैं तब क्या पद्मावती माता के और उसकी मां के दर्शन करते हैं? ईमानदारी से कहो, आप बाजार में जब जाती हो, भले आप एक माँ, एक बच्चे या दो बच्चे की माँ हो, कोई भी तीस साल पैंतीस साल की हो, तब भी आप निकलो और कोई आदमी आपको देखें तो वो क्या देखता है? उसकी माँ के दर्शन करता है आपको देखकर? नहीं, इस दुनिया में बहुत पाखंड है, हिपोक्रेसी, नालायकों की कमी नहीं है।
समझ रहे हो? इसीलिए औरतें बहुत बाहर जाती नहीं थी, जाती तो घूंघट में जाती थी। मुसलमानों ने ये पल रख करके बुरका और बहुत जोरदार किया है उनकी बच्चियों और उनकी औरतों को बचाने का, सुरक्षित, हंड्रेड परसेंट सेफ, आंखें ही नहीं मिलाते, किसी के साथ में नहीं जाते। लेकिन इसका मतलब ये ना था कि उनको प्रेशराइज किया जाएगा, बिल्कुल नहीं। बिंदास, वो बहुरानी की तरह घर में रहती, अच्छे तरीके से, उनका पूरा सम्मान होता, घुंघरुओं की आवाज आती उसकी। ऐसा नहीं था कि अबला के तौर पर लाके उसे दबा दिया गया या फंसा दिया गया, बिठा दिया गया है, घर से बाहर निकलने नहीं दिया जा रहा है, ऐसा नहीं था। बहुत सम्मान था कन्याओं का, महिलाओं का बहुत सम्मान था। आज ही हम प्रोग्रेसिव नहीं हुए हैं, जमाना पहले से ही प्रोग्रेसिव रहा है, बहुत बढ़िया। लेकिन ये सब चीजों की वर्जनाएं थी कि दूसरों से बोलेंगे नहीं, शरीर दिखाएंगे नहीं, ऐसा मेकअप करेंगे नहीं। इसका अतिचार आता है, शास्त्रों में पढ़ो तो पता चले, कपड़ों को लेकर के अतिचार है बिल्कुल। ये सब वासनाओं को उद्भूत करते हैं। वैसे कपड़े अगर पहने हो तो आप समझते हो कि आपके हाथों से कभी चिपकली मर गई, कोई अंडा फूट गया, कोई अन्य जीव जंतु मर गए, उसका मैं प्रायश्चित लूं। अगर आपने कपड़े बेहुदे पहने हो तो उसका भी प्रायश्चित लेना पड़ता है, उसका पूरा शास्त्र है। आप कहो तो मैं कल परसों लिख करके प्रिंट आउट निकाल करके आपको देता हूं कि देखो कैसे कैसे कपड़े पहने हो तो क्या क्या, और वो किसके सामने पहने हो। पति के सामने कैसे भी कपड़े पहने हो उसका प्रायश्चित नहीं है, वो आपका इंडिविजुअल विषय है, आप जानो वो जाने। इसलिए पति और पत्नी के संबंध अलग बात है, बाहर जब आओ तब आपकी मर्यादाएं बराबर हों। और रियल मैं कहता हूं, जब कभी कोई अच्छी साड़ी में कोई बहन कुंवारी हो या शादीशुदा हो बाहर निकलती है तो रियल में क्या वो व्यवस्थित तरीके अगर साड़ी पहनी हुई हो तो लक्ष्मी या सरस्वती नहीं लगती है? बिल्कुल लगती है। और ऐसे वैसे कपड़े पहन करके बाहर निकलते अच्छे लगते हैं। मैं कितनी लड़कियों को देखता हूँ तिक्कुत्तो कर रही है, आबूटियों करने आती है, इच्छा में खमा समणो वंदियों या तिक्कुत्तो आया हिणम, और दूसरा हाथ इधर होता है, तिक्कुत्तो आया हिणम, यूं करके टी शर्ट खींचती है, क्योंकि यहाँ से नंगी दिख रही है तो यहाँ से टी शर्ट खींचती है, फिर यूं झुकती है। तो मुझे होता है बाप रे बाप, शर्म करे, ये क्या है, क्या होगा समाज का। सब आगे लोग खड़े हैं, पीछे लोग खड़े हैं, आखिर वो क्या देखेंगे, देख करके उनके मन में क्या आएगा। मैं छोटा था, मेरे जमाने में एक पिक्चर आई थी, मेरा नाम जोकर, राज कपूर लाया था, समझ रहे हो आप। तब छोटा था, मुझे कुछ पता नहीं था। उसके बाद में मैंने उसकी स्क्रिप्ट अभी पढ़ी थी, जब मैं फिल्मों पर व्याख्यान देता था तो मैंने स्क्रिप्ट पढ़ी थी, क्योंकि मैंने एक बार नव भारत टाइम्स के एडिटोरियल में पढ़ा था कि फिल्मों के अंदर ये नग्नता के दृश्य राज कपूर अलग-अलग तरीके से लाया था, तो मैंने पढ़ा। तब जिन लोगों ने मेरा नाम जोकर देखा और उसका एक सीन देखा हो तो समझ सकते हो कि किस प्रकार किसी फीमेल को देखकर मेल को कैसे पाप का प्रवेश होता है दिल के अंदर, मन के अंदर, समझ सकते हो आप। इसीलिए कपड़े शरीर ढांकने के लिए होते हैं, मर्यादाओं के पालन के लिए होते हैं। इस समाज को अगर लंबे समय तक बचाना है तो ये बहुत जरूरी है। सिखों ने बचाया है, सिख बड़े मजबूत हैं, मुसलमानों ने बचाया है। सबसे अधिक कपड़े ईसाइयों ने उतारे हैं। इसके बाद में जैन समाज फॉलो कर रहा है। राजपूत आज भी कपड़े कम नहीं कर रहा है, राजपूतानियां कपड़े कम नहीं कर रही, यहां तक पहन रही, यहां तक पहन रही, जोरदार लग रही। राजपुरोहित भी कपड़े कम नहीं कर रहे। अन्य को देखो आप, मारवाड़ के और गुजरात की अन्य जातियों को देखो, हिंदू जातियों को, जोरदार है उनकी वेशभूषाएं, उनके भी घुघरू होते हैं, वे भी जोरदार गीत गाती हैं। अभी मैं राजपूतों के यहाँ पर पगलिए करने गया था कि पेट में कितनी सारी बहनें थी। वो राजपूत जो आते थे, ठाकर साहब थे, वहां पांचों महीने आए चामराजपेट, तो उनकी बहुत इच्छा थी। मैंने कहा कि पेट आऊंगा तब आऊंगा घर, तो मैं उनके यहाँ पगलिए करने गया था। उनकी इतनी सारी महिलाएं, औरतें, सबके घूंघट, सब एकदम जोरदार, लड़कियां वड़कियां सब भी, बहुरानियां भी, लेकिन सब जोरदार, उनके कपड़े भी ऐसे कि आप अधिक कुछ भी देख ना सको, किसी की नजर पड़े तब भी कुछ नहीं। तब जाकर के पृथ्वीराज चौहान के छत्रपति शिवाजी के महाराणा प्रताप पैदा होते हैं। यूं ही कोई नहीं मर जाते, बलिदान यूं ही नहीं देते। ऐसे ही हमारी पुरानी परंपराएं थी, मारवाड़ की, मेवाड़ की, मालवा की, सबकी, बहुत जरूरी था। अब ये हुक्का आए, शराब आया, ड्रग्स आए, क्या होगा इनका? कैसे समाज आगे बढ़ेगा, कैसे सुरक्षित रहेगा, कहां ले जाएगा ये? पुरोहित समाज ने तो दस हजार लोगों ने मिलकर के अभी पाली में दो साल पहले सम्मेलन किया था। पुरोहित समाज ने दस हजार लोग इकट्ठे हुए थे सम्मेलन में। सम्मेलन में पास किया गया कि अपने पुरोहित समाज में अब प्री वेडिंग शूट नहीं होगा, बाहर के लोग आकर के मेहंदी नहीं लगाएंगे, औरतों को औरतें ही मेहंदी लगाएगी, विधर्मियों को इन सब कामों के लिए बुलाया नहीं जाएगा, अपने समाज में फोटोग्राफर वीडियोग्राफर भी विधर्मी नहीं होंगे। अभी ऐसा हुआ महाराष्ट्र में परसों ही, इधर शादी हुई, दूसरे दिन सवेरे बहू रानी गायब, किसके साथ? फोटोग्राफर के साथ। यानी बड़ी वाली बहू गई, नई शादी हुई, बड़ी वाली बहू गई, फोटो सेशन चल रहा था, तब हो गया काम पूरा। समझ गए हो आप? इसीलिए कंट्रोल जरूरी है, ऑनेस्टी जरूरी है, अंदर वैसी निष्ठा चाहिए। लड़कियों को वो सिखाया जाए कि तुम झांसी की रानी बनो या कित्तूर की रानी चेन्नम्मा बनो, जोरदार, या संयोजिता बनो, संयोगिता बनो, ऐसी बनो, मर जाना कबूल लेकिन झुकना नहीं, मानना नहीं, तो कुछ काम बनता है। मैं ऐसा नहीं कहता कि सब औरतें ऐसी होती है, कई अच्छी औरतें होती है, कई अच्छी कन्याएं होती है, बहुत अच्छी, लेकिन समाज में सामूहिक तरीके से सब चीजें सिखानी पड़ेगी, इसके लिए काम करना पड़ेगा। अब तुम चौमासे भी करवा दो, कितनी गौतम प्रसादीन स्वामी वात्सल्यन, बैंड बाजे बजाना, फोटोग्राफर लाना, जय जयकार करना, ग्रुप बनाना, जोरदार टी शर्ट बनाना, अपने अपने नाम लिखवा देना, ये सब बहुत बड़ी बातें नहीं है। आप समाज को बचाने में कामयाब नहीं हुए तो चुल्लू भर पानी लेकर डूब मरना है, बस सीधी सी बात है। हर युवा व्यक्ति का कर्तव्य है कि हम समाज को सबसे पहले बचाएं, मजबूती से बचाएं, ऑनेस्टी पूर्वक ये चीजें ही चलेगी समाज में, ये नहीं चलेगी।
इसलिए कोई बेहुदे डांस वांस समाज में नहीं चलने चाहिए, बिल्कुल नहीं। लड़कियां नाचे तो औरतों के बीच में नाचे, जेंट्स के सामने नाचने की आवश्यकता नहीं है। आप अपना अपना इवेंट करो, सांझी हो वगैरह हो, आराम से। यूं भी ये जो आ, संगीत संध्या होती थी, ये कोई पुरुषों के लिए नहीं होती थी। ये सब बेवकूफ बनाने के लिए पुरुष साथ में आ गए। महिलाओं का काम है गीत गाना, गाओ आराम से, नाचो जोरदार, बजाओ, कुछ भी करो, आपका काम पूरा हुआ। पुरुष साथ में हो तब अपने को नाचने की आवश्यकता नहीं है। हमारी अपनी मर्यादाएं हों। और अब तो दादा को नचवाते हैं, दादी को नचवाते हैं, उसके लिए कोरियोग्राफर बुलाते हैं। रोज वो गंदे गंदे फिल्मों के डांस पर, दादी यूं करो, दादी यूं करो, यूं। अब वो दादी तो मरने को है, थोड़े समय के बाद में तो उसका हाथ पकड़ना पड़ेगा, तो वो यूं यूं कर रही है गीत पर। शर्म आती है कि नहीं आती है? हालांकि कोई नाचने का समय है, वो जमाना गया, अब क्या नाचना है? अब तो सबको बराबर रखना है। दादी कैसी हो, दादा कैसे हो, क्या उनकी मर्यादाएं हो, डर हो बराबर का। मैं ऐसी ऐसी कई महिलाओं को, दादियों को, दादाओं को पहचानता हूं, कोई मुंबई, कोई सूरत, कोई कोलकाता, कोई कहीं, कोई कहीं, जोरदार खानदान। एक स्थानकवासी परिवार के दिवाली बेन मफतलाल मेहता, दिवाली बेन उनकी पत्नी का नाम, मफत भाई उनका नाम, मेहता है वो। विश्व में 40 जगह पर उनकी ऑफिस है, ब्रांच है। हीरे के व्यापारी हैं, स्थानकवासी हैं, अजरामर संप्रदाय के हैं, पालनपुर के रहने वाले हैं, बहुत जोरदार। उनकी पोती की उन्होंने शादी की मुंबई में, तब मैं मुंबई था। उन्होंने सोमैया ग्राउंड किराए पर लिया। सोमैया ग्राउंड में एक साथ में चार शादी हो सकती है, इतना बड़ा ग्राउंड है, चार पार्ट, और चारों तरफ रोड है, कहीं से भी पार्किंग हो सकता है, तो चार शादियां एक साथ में होती है, इतना बड़ा सोमैया ग्राउंड है। उन्होंने पूरा सोमैया ग्राउंड, चारों चार ग्राउंड एक शादी के लिए लिए, क्योंकि उनके रिसेप्शन में मेहमान थे दस हजार, कम से कम पचास तो हेलीकॉप्टर से मेहमान आए थे, कोई दुबई से, कोई कहां से, कोई कहां से। कम से कम सौ से अधिक चार्टर फ्लाइट आई थी, चार्टर प्लेन। इतना बड़ा आदमी, कई सारे राष्ट्रों के कोई कोई प्रधानमंत्री, कोई वित्त मंत्री, कोई अन्य वैसे वैसे मिनिस्टर आए हुए, कितने कलेक्टर जैसे लोग आए हुए, कितने एसपी ने, डीजीपी ने, ये न वो आए हुए। इतना बड़ा कारोबार, बड़ा गजब का आदमी। मैं जब उनके घर में पगलिए करने गया था गुरु महाराज के साथ, तो एक साथ में चालीस से अधिक रॉयल्स रॉयल लेवल की गाड़ियां उनके घर के नीचे खड़ी थी। वालकेश्वर में उनका घर है, ठीक है। दिवाली बहन और मफत भाई दोनों रिसेप्शन काउंटर के वहां बैठे हैं। इतना बड़ा एरिया मस्त सजाया गया है, उधर से लोग आते हैं, थोड़े इधर से जाते हैं, थोड़े इधर से जाते हैं, अंदर दस हजार लोगों का रिसेप्शन है। तो सीधे ही एंट्री में ही सीधे ही आवभगत करने के लिए स्वागत कक्ष बनाया गया है। वहां ये दोनों बूढ़े बैठे हैं। दिवाली बहन की उम्र होगी लगभग सत्तर साल और मफत भाई तब होंगे पचहत्तर साल। दोनों प्रणाम करते हैं, सब जने उनको प्रणाम करते हैं। दस हजार लोगों में तीन हजार लोग फॉरेनर्स हैं, वे भी आते हैं दिवाली बहन को और मफत भाई को पैर पड़ते हैं, हाथ नहीं मिलाते हैं, हाथ जोड़ते हैं और पैर पड़ते हैं, आशीर्वाद लेते हैं।
ठीक है, बड़े बड़े लोग आए हुए हैं, कोई सौ अरब का, कोई पाँच सौ करोड़ का, कोई दस करोड़ का, सौ करोड़ का, ऐसे ऐसे मालिक हैं, कोई हजार करोड़ के मालिक हैं, ऐसे ऐसे लोग आ रहे हैं, सब सेलेक्टेड लोग हैं। कितने भारत के मुख्यमंत्री ने वगैरह ने, उद्योगपति ने, ये अंबानी ने, अदानी ने, सब वहां पर उस दिन हाजिर हैं। पूरा हीरा मार्केट उस दिन बंद है, टोटल बीकेसी बंद है और सब जने वहां पर आए हुए हैं। इस प्रकार का है। और तब भी इस प्रकार प्रणाम करते हैं। मजे की बात देखो, पूरी शादी और शादी का रिसेप्शन दिन में, रात को नहीं। जिसको आना हो आओ, नहीं आना हो तुम्हारी मर्जी, घर बैठो। मैंने मफत भाई से पूछा क्या, तो कि मैं अपनी जिंदगी में वर्षों पहले रात्रि भोजन छोड़ चुका, दिवाली बहन भी छोड़ चुकी। हम बेवकूफ थोड़ी हैं कि इतने सारे लोगों को रात को खिलाएं, जब हम खाते नहीं तो हम खिलाएंगे क्यों? खाना हो तो आओ, क्योंकि दिन को भी खाया जाता है ना। तुम जानवर थोड़ी हो, पिशाच थोड़ी हो, तुम राक्षस थोड़ी हो, तुम खून पीने थोड़ी आए हो, तुम हमारी निमंत्रण पर आओ भगत में आए हो ना, तो दिन को भी खाना होता है। हम रिसेप्शन दिन को रखेंगे, शादी दिन को, रिसेप्शन दिन को। फिर पत्रकार ने मुझे बताया कि मैं अंदर गया, सौ प्रकार की वैरायटी थी, एक भी वैरायटी अभक्ष नहीं, एक भी अनंत काय नहीं, एक भी वैरायटी बाजार की नहीं, सौ की सौ वैरायटी वहां बनी हुई, छान करके पानी, समझ सोच करके सब चीजें संवारी हुई, एक भी गंदी चीज नहीं। आराम से आओ, और सबके बैठने की व्यवस्था, खड़े खड़े खाना नहीं है, आराम से आओ, बैठो, आराम से खाओ। जितना पानी है मिनरल वाटर वो भी सब छना हुआ, बोतलें नहीं, बिना छनी हुई दे दी कि लो पी लो। तो बोतल तो बंद होती है, कब कंपनी से पैक हुई, फिर उसके बाद में छाना किसने, नहीं, तो वो अलगन पानी हुआ, पी कैसे सकते हैं? इसलिए बहुत बड़ी बातें आप लोग ठोकना मत कि आप त्यागराज नगर में रहते हो, बहुत बड़े स्थानकवासी के मंदिर मार्गी लोग हो। आपसे बड़े बड़े लोग दुनिया में बहुत बैठे हों और वो भी ऐसे कल्चर के साथ में जीते हैं। तो वैसे लोगों के नाम हम यहाँ बैठ करके पुकारते हैं कि thank you Diwali बहन को और मफत भाई को। अब तो दिवाली बहन भी नहीं है, मफत भाई भी नहीं है, लेकिन आज भी उनकी चालीस के चालीस अलग अलग जो ऑफिस हैं, जहाँ लगभग सब मिलकर के दस हजार से अधिक आदमी काम करते हैं पूरे वर्ल्ड में, सबके लिए यही रिस्ट्रिक्शन है कि ऑफिस में शराब नहीं आएगी, सिगरेट नहीं आएगी, जुआ नहीं आएगा। जैन धर्म के समाज के जब ओकेशन होंगे तब छुट्टियां मिलेगी। यहां पर आलू प्याज भी बनेगा नहीं, आपको लाना नहीं है। उस दिन शादी में भी आलू नहीं, प्याज नहीं, लहसुन नहीं, बाहर की कोई चीज नहीं, आइसक्रीम नहीं, चॉकलेट भी घर की वहीं पर बनी हुई होममेड, जोरदार आओ भगत, सबको दिए हुए नैपकिन, यूनिक यूज एंड थ्रो वाली सब जूता छोड़ के चले जाएं, सब लोग बैठे हैं। मजेदार बात यह थी, उस पत्रकार ने मुझे कहा कई सारे भारत के तो हिंदू भी सही, लेकिन फॉरेनर्स लोग भी थाली धो के पी रहे थे।
इसका मतलब मफत भाई ने और दिवाली बहन ने क्या सिखाया इतने सालों में? जहां जहां व्यापार किया उनको क्या सिखाया? आज भी गौतम अदानी है, उसकी टेबल पर कभी शराब नहीं आती, और जिस टेबल पर शराब हो उस टेबल पर गौतम अदानी नहीं बैठते। आज भी तिथियों के दिन गौतम अदानी चौविहार करता है। उनकी वाइफ फोन करती है और कहती है सांभलो छो, सुन रहे हो? तो कि हाँ, आज चौदह से हो, रात को मत खाना। कहाँ हो? तो कि मैं पेरिस में हूँ, टाइम सर जिम लेना। तो कि हाँ। बहुत बड़ा आदमी हो गया, इसका मतलब ये नहीं है उनकी वाइफ इतनी तेज तर्रार है। फोन करती है कहाँ पर हो? तो क्या पेरिस में हूँ। क्या कर रहे हो? तो कि मीटिंग में हूँ। तो क्या आज चौदह से, रात को मत खाना, टाइम सर जिम लेना। तो क्या हाँ। वो बताते हैं मेरे गुरु महाराज के खास भक्त हैं, उनके मंदिरों की प्रतिष्ठाएं मेरे गुरु महाराज ने करवाई, मेरे गुरु महाराज का उन्होंने चौमासा भी करवाया। मेरे गुरु महाराज को बताते हैं कि कभी कभी जब चौविहार वगैरह होता है, इस प्रकार मीटिंग में होता हूं, तो चाय और खाकरा या दूध और खाकरा खा के चौविहार कर लेता हूं, या फटाफट आदमी एप्पल लाता है, केले लाता है, देता है, बस नेचुरल। फॉरेन में भी यूं जीवन जीना पड़ता है। तब महावीर जिंदे रहेंगे, तब महावीर की परंपरा जिंदी रहेगी, तब हम गर्व से कह सकेंगे कि हम प्योर जैन हैं, हम गर्वित जैन हैं। भले आप दीक्षा ना ले सको, बड़े त्याग ना कर सको, वर्षी तप, सिद्धि तप, बासक समन, पौषध, ये सब आपसे ना हो, बड़े बड़े तप त्याग ना हो, या बहुत बड़े बड़े चढ़ावे बोल ना सको कि मैं अकेला स्थानक बना दूं, नहीं भाई मेरी ताकत नहीं, अकेला मंदिर बना दूं, नहीं मेरी ताकत नहीं, कोई बात नहीं, अच्छे जैन तो बन सकते हैं। किस प्रकार हम जिए, हम गलत ना होने दें। आप अच्छे तरीके से रहना। समय आपका बहुत होने आया, सबको बहुत बहुत साधुवाद देता हूं। अपनी ओर से माफी मांगता हूं अगर मैंने कुछ गलत कहा हो और किसी को बुरा लगा हो तो। खूब फलो फूलो आगे बढ़ो। जरूर मैं मंदिर मार्गी हूं, आप स्थानकवासी हो, मेरी परंपरा मेरे पास, आपकी परंपरा आपके पास, बस समाज को मजबूत करने का, पवित्र रखने का, संगठित करने का प्रयत्न करना। और सभी मंदिर मार्गियों और स्थानकवासियों से कहूंगा कि भले ही मंदिर अलग, स्थानक अलग, लेकिन आप सबके एक दूसरे के घर में जाने का, मिलने का, बोलने का, बैठने का, व्यवहार निभाने का जरूर जरूर होना चाहिए। आपस में प्रीति होनी चाहिए, भक्ति होनी चाहिए, मैत्री होनी चाहिए, सुख दुख में एक दूसरे को सपोर्ट करना चाहिए। आपत्ति और विपत्ति काल में अपना समाज, अपने लोग ही काम आएंगे। इसलिए संप्रदाय वंप्रदाय अपनी जगह पर। इसलिए मैं ये भी कहना चाहूंगा, मैं यहां रहूं या कहीं भी रहूं, कभी भी कोई भी जरूरत पड़े आपके स्थानकवासी समाज को, मैं आपके साथ हूं, आप निश्चिंत रहें। जरूर मैं मंदिर मार्गी हूं, लेकिन मैं पहले ये सोचता हूं कि मेरा समाज, मेरे समाज के लोग सुरक्षित रहने चाहिए, उस पर हो रहे आक्रमण रुकने चाहिए, उसके साथ कोई अत्याचार नहीं होना चाहिए। इसलिए किसी भी भाई के साथ में कभी कुछ गड़बड़ होती है तो मैं सबसे पहले आगे आता हूं और कोशिश करता हूं, कुछ भी हो, कभी भी हो। इस प्रकार ये मेरे पहले से ही वृत्ति रही है, क्योंकि मैं सोचता हूं स्थानकवासी धर्म बचा तो भी महावीर भगवान जिंदे रहेंगे, मंदिर मार्गी बचा तो भी महावीर भगवान जिंदे रहेंगे, तेरापंथी बचे तो भी महावीर भगवान जिंदे रहेंगे, और अगर दिगंबर बचे तो भी महावीर भगवान जिंदे रहेंगे। अगर हम समाप्त ही हो गए तो भगवान जिंदे ही कहाँ रहेंगे, नाम ही कहाँ जिंदा रहेगा। आज जो संख्या कम हो रही है, कभी हम चालीस करोड़ थे और आज मात्र साढ़े बयालीस लाख ही हैं। बस ओम शांति यहीं कह करके अपनी बात संपन्न करता हूं। खूब फलो फूलो, आगे बढ़ो। कल सवेरे हम यहां से हनुमंत नगर ना, क्या हनुमंत, हनुमंत नगर, नहीं, अभी नहीं हो रहा है, थोड़ी देर बैठूंगा, थोड़ी देर बैठूंगा, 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 थोड़ी देर बैठूंगा, मिलूंगा सबको, रात को नहीं रह पा रहा हूं, फिर आऊंगा, वचन देता हूं, वादा करता हूं, मैसूर से लौटूंगा तब अब नक्की तौर पर यहां भी आऊंगा, आपके यहां भी आऊंगा, वचन करता हूं। आज नहीं बैठ रहा, नहीं बैठ, मेरी मजबूरी है, मेरी मजबूरी है, मजबूरी, मजबूरी है मेरी। आऊंगा, आऊंगा, वापस आऊंगा, आऊंगा, पक्का आऊंगा। नहीं नहीं, अरे उठना नहीं, बैठो, अरे बैठो, मैं आऊंगा ना, मैं विश्वासपूर्वक कह रहा हूं। देखो मैं एक बात कहूं, मैं कभी भी कोई वचन देता हूं तो उसको हंड्रेड परसेंट एक साल के बाद में भी निभाता हूं, पक्का निभाता हूं। इसलिए मैं वापस बेंगलोर आने वाला हूं, यहाँ बहुत सारे काम छोड़ के जा रहा हूं, तब पक्के तौर पर आऊंगा। और सामने से कह
सूरी जी महाराज साहब के चरणों में कोटिशः वंदन। त्यागराज नगर स्थानक का अहोभाग्य है कि पूज्य गुरु भगवंतों के इतने ओजस्वी तेजस्वी प्रवचन का लाभ हमको मिला। वास्तव में आज हमारे समय की मांग है, समाज को सशक्त होने की आवश्यकता है कि वहां पे हम सभी मतभेदों को बुला करके आज समाज को एक, एक रूप में लाने का जो पूज्य मुनि भगवान गुरु भगवंत यहाँ प्रयास कर रहे हैं, ये एक अनोखा प्रयास और ये जो हमारे समाज को बचाने के लिए एक बड़ा प्रयास होगा। तो हम और हमारी पीढ़ियां कई वर्षों तक ऋणी रहेगी यदि हम इसी तरह से गुरु भगवंतों के वचनों के द्वारा हम अपने समाज को आगे ले जाने में अपने, अपनी भूमिका निभाएंगे। बंधुओं, जैसे कुछ गुरु भगवंतों ने पारसी समाज का उदाहरण दिया, ऐसा न हो कि आने वाला समय जैन समाज के लिए, जैसे गुरु भगवंत आगाह कर रहे हैं कि हमारा समाज धीरे-धीरे कहीं धीरे-धीरे लुप्त न हो जाए, जैसे शेरों की संख्या धीरे-धीरे कम होती जा रही है। तो बंधुओं, ये समय की मांग है और ये हमारे त्यागराज नगर का एक अनुपम संयोग है कि स्थानक भी यहीं पे है और मंदिर भी पास में है। तो मैं गुरु भगवंत से कहता हूं कि हमारे यहाँ पर ऐसा अनोखा संयोग है कि हमारे यहाँ काम होता तो वहां जाते हैं और उनके यहाँ काम होता तो यहाँ आते हैं।
अच्छा है ना,
ये हमारे त्यागराज नगर का एक अनुपम संयोग है और सभी एक दूसरे के यहाँ पे जाते हैं। यहाँ कभी लगता नहीं कि थानक कहाँ है और मंदिर कहाँ है, और मंदिर वाले कभी थानक का बता बताते हैं और थानक वाले कभी मंदिर का। तो ये जिन शासन की महती प्रभावना है, जिन शासन की एक अनूठा योग है। तो हमारे त्यागराज नगर श्री संघ आपका आभार व्यक्त करता है। हमारे संघ के अध्यक्ष रमेश चंद जी सर सिसोदिया और हमारे सभी वरिष्ठ सुश्रावगण त्यागराज नगर के यहाँ पे खड़े हैं। मैं गुरु भगवान से विनती करूंगा आज रात्रि विश्राम यहीं करावे और सुबह प्रातःकालीन वेला में आप हनुमान नगर पधारें, ऐसे हमारे त्यागराज नगर श्री संघ की भावना है।
चलो, अ, नहीं नहीं, करता करता हूँ। चलो गुरुवंदन। देव गुरु धर्म बसाए वर्तमान जोग।
खामे धर्मलाभ मथेन वंदामि तिकुतो तिकुतो। गए? किसी के पचकान हैं? पचकान हो तो आगे आ जाओ, पचकान दे देते हैं। सर्वमंगल मांगल्यम सर्व कल्याण का।